हाँ जी, good evening <coughs> good evening everyone. जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ आ रही है? तब तक जो है हम टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी क्लास शेयर कर देते हैं जी। Good evening, good evening, good evening everyone. हाँ जी, गुड इवनिंग। कुछ बच्चों को आने दो, फिर हम स्टार्ट करेंगे क्लास, क्योंकि इस क्लास में काफ़ी स्टूडेंट्स आते हैं, तो मैं थोड़ा सा वेट करूँगा, अदरवाइज़ मैं वेट नहीं करता होता। अभी जो है कुछ स्टूडेंट्स को नोटिफिकेशन मिल जाएगी तो फिर आते हैं। जस्ट इस मतलब एक दो मिनट वेट करेंगे, देन आप अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अ, क्योंकि मैं इसी क्लास में वेट करता होता हूँ, क्योंकि आपको सबको पता है काफ़ी स्टूडेंट्स जो है इस क्लास में आते हैं, तो मैं नहीं चाहता कि कुछ भी ऐसे। <laughs> एक बच्चा कह रहा है कि अगर मेरी सिलेक्शन होगी तो मैं आपको दो हज़ार रुपये दक्षिणा दूंगा। ऐसे समझ लेना कि वो गुरु दक्षिणा आ, मेरे को ना देके आप अपनी जेब में ही डाल लेना, ताकि अपने जो अपने ख्वाब हैं आप अपने उस दो हज़ार रुपये में आप पूरे कर लें, ठीक है। और अच्छे से अपनी ज़िंदगी गुजारें जी। चलिए जी, करते हैं स्टार्ट अपने सेशन को। सो दक्षिणा मुझे ना देके आप अपने को दीजिए, अपने माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, उनकी जेब में पैसे डालिए, मेरी जेब में पैसे डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे को ऑब्वियसली बात है, जो मैं कमा रहा हूँ अपनी मेहनत से कमा रहा हूँ तो बहुत है, ठीक है। बस बस आप अपना ख्याल रखो, अपना पढ़ते रहिए और कोई दिक्कत नहीं है जी। चलिए जी, करते हैं स्टार्ट अब अब ठीक है। अब हम वेट नहीं करेंगे, अब जो आना चाहते हैं वो आ गए होंगे जी।
चलिए जी स्टार्ट करते हैं। और आज सेशन है हमारा सिक्स्थ ऑफ मार्च का और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. आगे बढ़ते हैं जी। आगे बढ़ने से पहले बता दूं ये मैराथन क्लास है और मैराथन क्लासेस हमारी सैटरडे को, हर सैटरडे को नौ बजे होती हैं, सबको पता ही है। और जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको पता लग जाएगा। बाकी आप जो है टेलीग्राम चैनल के साथ आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ज्वाइन करना है Dr Vipan Goyal के नाम से। यहाँ पे जो हमारा टेलीग्राम चैनल है यहाँ पे जो है अप्रॉक्सीमेटली वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड के प्लस बच्चे वो जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके यहाँ पे जुड़ सकते हैं। और यहाँ पे जितने भी लेक्चर्स होते हैं वो उनकी नोटिफिकेशन, पीडीएफ्स, पेड कोर्सेज की जानकारी वो मैं यहाँ पे <clears throat> share करता हूँ। समझ आया जी? ठीक है। तो और बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आता है और दूसरा हमारा जीएस कोर्स आता है। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स का परचेज करने का आज लास्ट डे है, आप परचेज कर सकते हैं। और इसके अंदर जो है हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं डिटेल में। चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो है ही हैं और प्लस यहाँ पे जितने भी हमारे आपके स्टेट पीसीएस का फोल्डर बना हुआ है, ssc रेलवे का फोल्डर बना हुआ है और डिफेंस exam का फोल्डर बना हुआ है, उसके अंदर आज मैंने स्पेशल वीडियोस भी डाली हैं, तो जाके वो देख लेना। जिनके पास वो कोर्स है, जिनके पास नहीं है वो अपना परचेज करके आप देख सकते हैं, ठीक है। और इस कोर्स के अंदर जो है आप स्टडी टेन यूज़ कर सकते हैं, study ten coupon code use कर सकते हैं, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। जीएस कोर्स जो है आपका वीआईपी 500 कूपन कोड लगाएंगे और यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा जो है ये थियोरी कोर्स है, डिटेल में हमारा पूरा थियोरी कोर्स है। और आप इन कोर्सेज को परचेज कर सकते हो दो जगह से, एक तो Study IQ ऐप से कर सकते हैं या वेबसाइट के ऊपर कर सकते हैं study I Q dot com. जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा, यहाँ पे होम पेज नजर आएगा और यहाँ पे आपको दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को जैसे ही आप दबाएंगे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको दिखेगा तीसरे नंबर पे और जीएस कोर्स आपको दिखेगा चौथे नंबर पे। और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर जो है आपको कूपन कोड लगाना है स्टडी टेन और जीएस कोर्स के अंदर वीआईपी फाइव हंड्रेड। अगर आपका exam तीन चार महीनों में है, आप किसी भी स्टेट लेवल का, स्टेट पीसीएस का कोई भी exam दे रहे हैं तो आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स परचेज करना है। और अगर आपका exam नेक्स्ट ईयर है तो जीएस कोर्स को आपने परचेज करना है। So now the first question, फटाफट आंसर दीजिए, आंसर लगाने की कोशिश कीजिए, नहीं समझ आएगा तो हम बताएंगे, बट अदरवाइज आपको करना है जी। The Bengal regulation act of 1795 and 1805, 1795 और 1805, 1804 का एक बंगाल रेगुलेशन एक्ट था। ये किस चीज़ के लिए था? What is this, क्या चीज़ था जी?
ये किस चीज़ के लिए जो है आपका एक्ट था, जल्दी से बताइए। ये एक्ट था murdering of the female infant illegal, मतलब महिला शिशु की हत्या अवैध। ये आपका इस चीज़ के लिए जो है आपका जो ये एक्ट बताता है कि हाँ अगर आप फीमेल शिशु की हत्या करते हैं तो वो आपका इलीगल है। ये आपका बंगाल रेगुलेशन एक्ट 1795 एंड 1804 बताता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। सती को इलीगल कब किया गया था? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, 1829 में, और लॉर्ड विलियम बेंटिक ने और राजा राम मोहन राय जी ने यहाँ पे सपोर्ट किया था कि सती को इलीगल कीजिए। विडो रीमैरिज आपको बताया था, विडो रीमैरिज एक्ट आपका 1856 में आया था, 1856 1856 में, और Ishwar Chandra Vidyasagar was the person जिन्होंने विडो रीमैरिज के लिए बात करी थी। और चाइल्ड रीमैरिज इलीगल कब किया गया था? 2006 के अंदर एक एक्ट आया था चाइल्ड मैरिज के लिए 2006 के अंदर, समझ आया आप लोगों को। और लागू आपका 2007 में आया था, लेकिन एक्ट वाज इन द 2006। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer, that is murdering of the female infant illegal is in the 1795 and 1804 Bengal regulation act. चलिए जी अगला आंसर बताइए। ये इसी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। India's territorial water extend into the sea to a distance from the coast base line. हमारे इंडिया का कितना डिस्टेंस जो है आपका वो कोस्ट की बेस लाइन बनाता है, जल्दी से जल्दी बताइए। अगला क्वेश्चन जी, कितना माइल जो है आपका वो बताता है टेरिटोरियल आपका जो एरिया है वो बताता है टेरिटोरियल एरिया। 1982 के अकॉर्डिंग जो है आपकी एक कन्वेंशन हुई थी, उसके अकॉर्डिंग जो है वो कन्वेंशन जो थी आपकी national convention on the law of sea, national convention on law of sea के अकॉर्डिंग जो है आपकी बाउंड्री शेयर बाउंड्री बताई गई थी, टेरिटोरियल वाटर बताया गया था। और ये आपका कितना नॉटिकल माइल था? 12 नॉटिकल माइल आपका जो है टेरिटोरियल जो है बेस लाइन देखने को मिलती है कोस्ट लाइन से। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, 12 नॉटिकल माइल। और अगर मैं बात करता हूँ वन नॉटिकल माइल की, वन नॉटिकल माइल की अगर मैं बात करता हूं तो ये वन नॉटिकल माइल किसके बराबर होता है? 1.852 किलोमीटर के बराबर होता है, 1.852 किलोमीटर के बराबर होता है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जाता है, वन नॉटिकल माइल किसके बराबर होता है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? That is C option is the correct answer, C option. अब जब इन्होंने कोस्ट की वर्ड यूज किया है यहाँ पे, तो कोस्ट आपको पता होना चाहिए जो इंडिया की, इंडिया का लैंड है, जो इंडिया का बॉर्डर है ये वाला, ठीक है, मेन लैंड जिसे हम कहेंगे, तो ये कितनी बाउंड्री है? ये बाउंड्री है 6100 किलोमीटर, 6100 किलोमीटर। और यहाँ पे लक्षद्वीप भी है, अंडमान निकोबार आइलैंड भी है, इन दोनों की बाउंड्रीज को मिला के भी कितना हो जाता है टोटल 7516, 7516.6 किलोमीटर का आपका टोटल जो है आपको देखने को मिलता है ये वाला, ठीक है जी। ये आपका टोटल एरिया देखने को मिलता है यहाँ पे इतना, मतलब पूरी बाउंड्री कोस्ट लाइन इतनी देखने को आपको मिलती है 7516.6 किलोमीटर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? C option, 12 nautical mile is the correct answer. अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, और ये देखिए टेरिटोरियल वाटर जो होता है आपका 12 नॉटिकल माइल का होता है।
कॉन्टिजियस जोन जो होता है 12 नॉटिकल माइल्स का, अगेन सेम ही है। Exclusive economic zone, exclusive economic zone जो होते हैं आपके, ये आपकी कोस्ट लाइन के होते हैं, 200 नॉटिकल माइल्स का पार्ट आता है। एक आपसे पेपर में पूछा जाता है special economic zone. Special economic zones are used for, they are use for the export purpose, exports के लिए ये यूज किए जाते हैं। और ध्यान रखना बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, exclusive economic zone 200 nautical mile तक का पार्ट इसमें देखने को आपको मिल जाता है। समझ आया आप लोगों को जी? ये बाउंड्रीज वगैरह, एरिया वगैरह याद रखना कि कितना कितना है, कितना कितना है ये याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following countries doesn't lie partially or wholly in the Sahara desert. इनमें से कौन सी ऐसी कंट्री है जो सहारा डेजर्ट के अंदर नहीं दिखती, ना ही थोड़ी सी ना ही सारी कंट्री सहारा डेजर्ट के अंदर नहीं लगती। ये क्वेश्चन है आपका। सहारा डेजर्ट जी, सहारा डेजर्ट कहाँ पे आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर है। तो ये है आपका सहारा डेजर्ट। सहारा डेजर्ट के अंदर देखिए जी कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं आपकी। अल्जीरिया आ गई, लीबिया आ गई, इजिप्ट आ गई, सूडान आ गई, चाड, नाइजर, माली और Mauritania. So these are the countries, these are the countries. Clear हो गया आप लोगों को? These are the countries, clear हो गया जी। तो ये सारी कंट्रीज आपको देखने को आपको मिलती हैं यहाँ पे सहारा डेजर्ट में। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? Algeria, Chad, Egypt, Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Niger, Western Sahara, Sudan and Tunisia. Tunisia भी है यहाँ पे, वेस्टर्न सहारा भी है और आपका तुनिशिया भी है, ठीक है। So these are the countries in the African continent and that is in the, that is in the, ये किसके अंदर आता है आपका? सहारा डेजर्ट के अंदर आता है। तो यहाँ पे पॉइंट देखिए जी, सहारा डेजर्ट का कौन सी कंट्री यहाँ पे नहीं लगती। यहाँ पे ध्यान रखिए उसने नाइजर बोला था, नाइजीरिया नहीं बोला था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अल्जीरिया, लीबिया और इजिप्ट तो आपकी सहारा डेजर्ट के अंदर देखने को आपको मिलती हैं। समझ आया जी? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा right answer. Nigeria is the correct answer, Nigeria. Clear हो गया आप लोगों को? और एक चीज आपको बता दूं, यहाँ पे है मेडिटेरेनियन सी, भूमध्य सागर, और यहाँ पे है रेड सी, लाल सागर, और बीच में आपकी कैनाल होती है यहाँ पे जो जोड़ती है, that is, that canal is called Suez canal. Suez canal उसको कहा जाता है, सुएज कैनाल उसको कहा जाता है। तो जो आपके मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ती है। तो this is very important part. Clear हो गया आप लोगों को? चलिए जी आगे आंसर बताइए।
<clears throat> अच्छा, एक बच्चा कह रहा है कि मेरे ऊपर ब्लू टी शर्ट सूट करती है तो मुझे गिफ्ट कर देना एक फिर <laughs> सिलेक्शन लेके, सिलेक्शन लेके, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, आंसर दीजिए, फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए, पढ़ाई की तरफ ज़्यादा ध्यान दीजिए, बीच में हम बात कर लेंगे लेकिन अभी पढ़ाई की तरफ ध्यान दीजिए। Constitution 73rd Amendment Act 1992 provides, what is the meaning? 73rd Amendment Act जो है आपका किस चीज़ के लिए हुआ था? सबको पता है 73rd Amendment Act 1992 हुआ और इंप्लीमेंट हुआ था 1993 में, और ये किसके लिए बात करता है? पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के लिए बात करता है, और आपका पार्ट 9 के लिए बात करता है, और आपका स्केड्यूल अनुसूची 11वीं के लिए बात करता है, जिसमें 29 सब्जेक्ट के ऊपर कानून बना सकती है आपकी पंचायत बना सकती है। तो इसका मतलब ये जो है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात करता है, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। 243 ए से लेके ओ तक जो है आपके क्या आते हैं, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के जो है आपका आर्टिकल नंबर देखने को आपको यहाँ पे मिलता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को, A option is the right answer. Municipalities की बात नहीं आई, यहाँ पे म्युनिसिपैलिटी वर्ड लिखा हुआ है, वो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट थी, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 इंप्लीमेंट हुई 93 में। 18 सब्जेक्ट के ऊपर कानून बना सकते हैं म्युनिसिपैलिटी, और आपका ये जो है डेट्स इट, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर। और अब आपका पार्ट नाइन ए में आता है और आपका स्केड्यूल 12 मिलता है। कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात करें फोर्टी थ्री बी के अंदर देखने को आपको मिलता है, ठीक है, बस ये आपको याद रखना है। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा right answer. Now the question is, पहली पंचायत कहाँ पे बनी थी? पहली पंचायत बनी थी आपकी नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में, और दूसरी स्टेट कौन सी थी? That was Andhra Pradesh, clear. और कहाँ पे पंचायत नहीं है, कहाँ पे पंचायत नहीं है? नागालैंड, मेघालय, मिजोरम के अंदर जो है आपकी पंचायत अभी भी नहीं है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा right answer, A option. Clear हो गया आप लोगों को, A option is the correct answer. Now the question is, organisation of village panchayat आपका आर्टिकल 40 में आता है कि पंचायत को बनाने का आपका आर्टिकल है। 243 ए से लेके ओ तक का आपका आर्टिकल आता है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में। और पंचायत जो होती है वो तीन हिस्सों में डिवाइड होती है। वो तीन हिस्से कौन-कौन से हैं? विलेज पंचायत, ब्लॉक समिति और आपका जिला परिषद। समझ आया? विलेज पंचायत में आपका जो है आपका बिल्कुल गांव लेवल के ऊपर होती है, ब्लॉक समिति कुछ ब्लॉक्स को मिला के होती है, जिला परिषद पूरा डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर देखने को आपको मिलती है, डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर। समझ आया? और जिला परिषद को जो हैंडल करता है वो कौन करता है? डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, डीसी। तो it means panchayat के अंदर सबसे हेड पॉइंट के ऊपर कौन होता है? डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर देखने को आपको मिलता है। So these are very important point. समझ आया आप लोगों को? जी हाँ, ये थ्री टीयर जो डिवाइड किया था वो किसने किया था? बलवंत राय कमेटी की रिकमेंडेशन से। बलवंत राय राय कमेटी की, बलवंत राय कमेटी बैठी थी 1957 के अंदर, 1957 के अंदर बैठी थी। ये आपको क्लियर होना चाहिए। समझ आया जी? चलिए अगला आंसर बताइए।
शाबाश, बहुत बढ़िया। हम्म, अगला आंसर बताइए। ये कुछ आ, मतलब मैच करना है डेज और आ, मतलब जो ये वाले हैं, मतलब दिन हैं और उनकी डेट्स के साथ मैच करना है, तो इसका आंसर क्या बनेगा ये आपको बताना है। लाला लाजपत राय एनिवर्सरी ये होती है आपकी 28 जनवरी को, ये बनेगा fourth option. World forestry day, forestry day होता है आपका 21 मार्च को। पंचायती राज डे होता है 24 अप्रैल को। ओजोन डे होता है आपका 16 सितंबर को। 4321 बनेगा इसका राइट आंसर बनेगा। ऑप्शन देखो कौन सा है, 4321 इसका करेक्ट आंसर बनेगा जी। समझ आया? 4321 आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer. 4321 is the correct answer, that is 4321 is B option is the right answer. अब यहाँ पे कुछ आपको एक पॉइंट बताना चाहूंगा कि 24 अप्रैल को होता है पंचायती डे और एक होता है 25 अप्रैल। 25 अप्रैल को होता है आपका वर्ल्ड मलेरिया डे, ठीक है, मलेरिया डे देखने को आपको मिलता है। और that's it. अब आ जाओ इधर की तरफ से, लाला लाजपत राय जी की जो है आपका, लाला लाजपत राय को शेर पंजाब के नाम से जानते हैं, शेर पंजाब के नाम से जानते हैं, पंजाब केसरी के नाम से जानते हैं। और इनका पेपर है यंग इंडिया नाम का पेपर है, unhappy India, unhappy young India, unhappy India, Lala Lajpat Rai के साथ संबंधित हैं ये चीज़ें, ठीक है। और फॉरेस्ट्री से आपको मेरे दिमाग में दो चीज़ें आती हैं, एक तो आपका फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट कहाँ पे है, फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट है देहरादून के अंदर, उत्तराखंड की कैपिटल। फॉरेस्ट आपका रिजर्व कितना है, 43.3, 24.39% देखने को आपको मिलता है। अगर आपसे पूछा एरिया वाइज आपका फॉरेस्ट सबसे ज़्यादा कवर कहाँ पे है, तो that is in the forest सबसे ज़्यादा कवर कहाँ पे है, that is in the Madhya Pradesh. Percentage wise Mizoram के अंदर सबसे ज़्यादा देखने को आपको मिलता है। पंचायती राज हमने डिस्कस कर ही लिया था। ओजोन की बात करते हैं, ओजोन लेयर, ओजो O three, ozone layer कहाँ पे होती है, स्ट्रेटोस्फीयर में, समताप मंडल में देखने को आपको मिलती है। ओजोन लेयर से क्या होता है कि जब यूवी रेज आती हैं वो बचाती हैं आपकी, यूवी रेज को अंदर आने नहीं देती, that is आपका ओजोन लेयर। ओजोन लेयर होती कहाँ पे है, स्ट्रेटोस्फीयर में, समताप मंडल में। और समताप मंडल में ही हमारे जेट प्लेन चलते हैं क्योंकि वहाँ पे क्लाउड कवर कुछ भी देखने को नहीं मिलता। जितने भी नेचुरल फिनोमिनाज होते हैं, क्लाउड, वेदर, रेनफॉल, ये कहाँ पे देखने को मिलते हैं, ट्रोपोस्फीयर के अंदर देखने को मिलते हैं, क्षोभ मंडल के अंदर। समझ आया जी? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option is the correct answer. चलिए जी अगला आंसर बताइए। हम्म क्वेश्चन है अतिरमपकम, ये अतिरमपकम एक जगह है, वहां पे एक स्टोन टूल हमें मिले हैं। ये कौन से स्टोन टूल हैं, कौन सी जगह के, आ, कौन सी कंट्री के अंदर देखने को आपको, मतलब कौन सी एज के टूल हैं। ये आपका चेन्नई के अंदर एक बिल्कुल छोटा सा गांव है, that is called, that is called Attirampakkam. ये एक छोटा सा गांव है चेन्नई के अंदर। और ये आपके कौन से स्टोन है, बस आपको ये याद कर लो, ओल्ड स्टोन एज, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। ओल्ड स्टोन एज देखने को आपको मिलती है ये जी। हम्म, स्टोन एज टूल है ये, समझ आया। चलिए अगला बताओ, अगला बताओ, अगला अगला बताइए, अगला बताइए फटाफट। हम्म, अब एक, <clears throat> अब ये क्वेश्चन अगर आप देखो, अगर आपने ये क्वेश्चन गलत किया तो यार फिर तो आपकी गलती है ना। स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन थी कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड किया जाए, तो इन्होंने कितने नंबर ऑफ फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड करने की बात करी थी, तो 10 फंडामेंटल ड्यूटीज़ ऐड हुई थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर बी ऑप्शन। समझ आया, 10 ड्यूटीज़ की बात यहाँ पे करी गई थी। अब यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान से समझिए क्या कहता है। स्वर्ण सिंह कमेटी बैठी थी आपकी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के अकॉर्डिंग, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अकॉर्डिंग जो है हमारे संविधान में 10 फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड करी गई थी। फंडामेंटल ड्यूटीज जो है हमने कहां से बोरो करी थी, रशिया से बोरो करी थी, यूएसएसआर से बोरो करी थी, यूएसएसआर से, रशिया से हमने बोरो करी थी। क्लियर हो गया आप लोगों को? यूएसएसआर रशिया से बोरो करी थी fundamental duties, very important, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। और आपका ये आर्टिकल नंबर कौन सा आता है, आर्टिकल नंबर 51 ए आता है, पार्ट फोर ए के अंदर देखने को आपको मिलता है, पार्ट फोर ए के अंदर भी देखने को आपको मिलता है ये वाला पार्ट, that is the आपका आ, ये फंडामेंटल ड्यूटीज का कॉन्सेप्ट। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। लेकिन इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी भी ऐड करी गई थी। अभी टोटल कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, 11। अब इलेवेंथ वाली ऐड करी गई थी कौन से अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग, 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002 के अकॉर्डिंग ऐड करी गई थी। और यहाँ पे 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ाना पेरेंट्स की ड्यूटी होती है, ये इसमें बोला गया था। और दूसरी बात यहाँ पे बात करते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज की। Fundamental duties are just not justiciable, they are not justiciable in nature, they are not justiciable in nature. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया आप लोगों को? यस, आर्टिकल 51 ए पार्ट 4 ए, ये सब कुछ आपको देखने को मिलता है यहाँ पे।
समझ आया? आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ये आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जिसमें आपके कॉन्स्टिट्यूशन को आगे बढ़ा के रखना, नेशनल एंथम, नेशनल फ्लैग की रिस्पेक्ट करना, जो भी हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में लोग जिन्होंने लड़े हैं उनके आइडियाज़ के ऊपर चलना, इंस्पायर होना, यूनिटी बना के रखना, जो भी कंट्री को ज़रूरत पड़े तो हमें डिफेंड करना है अपनी कंट्री को, हमारे कंट्री के रिच हेरिटेज को बना के रखना, ब्रदरहुड बना के रखना, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करके रखना, और प्लस जो है साइंटिफिक तरीके से जो है आपके देश के अंदर रिफॉर्म लेके आने की कोशिश करना, पब्लिक प्रॉपर्टी को बचाना, ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज़ के अंदर जो है लिखी गई हैं। समझ आया जी? क्लियर हो गया आप लोगों को जी? चलिए अगला आंसर बताइए। The coil of the electrical heater is made up of, जो कॉइल होती है ये किस चीज़ की बनी होती है? इलेक्ट्रिकल हीटर की। तो कॉइल होती है आपकी नाइक्रोम वायर होती है, ये वाली वायर होती है नाइक्रोम वायर, ठीक है। नाइक्रोम में मतलब क्या होता है? N I is chrome, clear, N I and chrome, N I मतलब निकल एंड सी आर मतलब क्रोमियम, एन निकल और क्रोमियम की बनी होती है। थोड़ा बहुत जो है इसके अंदर आयरन डाल दिया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो निकल और आयरन की दैट इज नाइक्रोम वायर देखने को मिलती है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को? C option is the right answer. Tungsten की अगर मैं बात करता हूं, टंगस्टन जो आपका बल्ब होता है, बल्ब, बल्ब के अंदर जो है फिलामेंट होता है बीच में, फिलामेंट, ठीक है। फिलामेंट जो होता है वो किस चीज़ का बना होता है? आपका टंगस्टन का बना होता है। और टंगस्टन का जो, जो आपका दैट इज मेल्टिंग पॉइंट होता है, मेल्टिंग पॉइंट गलनांक बहुत ज़्यादा हाई होता है। बहुत ज़्यादा हाई होने का मतलब इतना टेम्परेचर इसको गर्म कर देंगे तब भी जो है ये बल्ब नहीं ख़राब होगा, बहुत देर जाके ख़राब होता है, इतना जो है इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। एल्यूमिनियम की बात करते हैं तो एल्यूमिनियम जो है आपकी अर्थ क्रस्ट के अंदर सबसे ज़्यादा मिलने वाली मेटल है। अगर आपसे पूछा एलिमेंट की फॉर्म में तो आपका आंसर आ जाएगा ऑक्सीजन, अगर आपका मेटल पूछा तो एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम की और कौन सी है आपकी? कोरंडम और है एक, और एक है आपकी बॉक्साइट, एक है आपकी बॉक्साइट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और एल्यूमिनियम, कोरंडम एंड बॉक्साइट, और आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer, that is nichrome wire is the correct one. समझ आया? और एल्यूमिनियम के बारे में आपको और क्या बताएं, बहुत बता दिया, बस <laughs> इतना याद रखेंगे। बाकी आपको पता है सिलिकॉन, हाँ सिलिकॉन, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन मैग्नीशियम आपका अर्थ की क्रस्ट में मिलता है, और आपका जो कोर होती है उसमें मिलता है निकल और आयरन देखने को मिलता है। सो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? डैश सी ऑप्शन बनेगा right answer, C option, nichrome wire. अगला बताओ, डब्ल्यू एच ओ ने बोला है, world health world health organisation ने बोला है साउथ ईस्ट एशिया रीजन के अंदर कि हम मीजल्स और रुबेला को जो है आपका कितने साल तक जो है ख़त्म कर देंगे, कौन से साल तक जो है हम ख़त्म कर देंगे।
जी, इन्होंने क्या बोला है? जी जी जी, बताइए बताइए बताइए। जी, ये मीटिंग हुई थी डब्ल्यू एच ओ की सेवेंटी सेकेंड मीटिंग हुई थी दिल्ली के अंदर, और उन्होंने बोला था कि हम 2023 तक जो है आपका मीजल्स और रुबेला को ख़त्म कर देंगे। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर डी ऑप्शन। अब बात करते हैं यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ की, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं आपके? That is in the Geneva. और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बना कब था? 7 अप्रैल 1948 को बना था। और जो 7 अप्रैल है आपका, that is called World Health Day. इसको हम क्या कहते हैं? वर्ल्ड हेल्थ डे भी कहा जाता है, वर्ल्ड हेल्थ डे भी कहा जाता है 7 अप्रैल को। और W H O Geneva headquarter बता दिया मैंने आपको, ठीक है। यस, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा। 2023 is the correct answer. W H O के जो आपके अभी चेयरपर्सन हैं, जो उनको संभालते हैं, वो हैं डॉक्टर टेड्रोस। डॉक्टर टेड्रोस जो हैं वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? इथोपिया कंट्री से बिलोंग करते हैं, इथोपिया कंट्री से बिलोंग करते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर डी ऑप्शन। चलिए जी, अगला आंसर बताइए। हम्म, समझ आ रहा है ना तुम्हें? हाँ, बहुत बढ़िया, समझ आ रहा है ना तुम्हें? बस इतना आपको पता होना चाहिए, समझ आना चाहिए और आपके आंसर निकलते ज़्यादा रहने चाहिए। Who are the founders of the Indian Association? Indian Association भारतीय संघ के संस्थापक कौन है इनमें से? भारतीय संघ के संस्थापक कौन है यहाँ पे बताइए जी। भारतीय संघ के संस्थापक कौन है? दो पर्सन, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने स्टार्ट किया था 1876 में। 1876 में स्टार्ट करी गई थी एस एन बनर्जी और आनंद मोहन बोस जी द्वारा। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option. इनके साथ कौन थे? आनंद मोहन बोस भी थे, आनंद मोहन बोस, ठीक है, ये भी आपको याद रख लेना है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर। बाकी कुछ पॉइंट्स डिस्कस करते हैं, जैसे दादा भाई नौरोजी की बात करता हूं, इनको grand old man of India कहते हैं। Poverty and un British rule in India पुस्तक इन्होंने लिखी है। ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी इन्होंने बताई थी और नेशनल इनकम को पहली बार इन्होंने कैलकुलेट किया था। और दादा भाई नौरोजी का एक पेपर है रस्त गोफ्तार। और दादा भाई नौरोजी फिंसबरी से इलेक्ट हुए थे, आपके पहले भारतीय जो हाउस ऑफ कॉमन में बैठे थे 1892 के अंदर। और दादा भाई नौरोजी ने 1906 के कलकत्ता सेशन के अंदर बोला था, स्वराज वर्ड को यूज़ किया था पहली बार। दादा भाई नौरोजी की प्राइवेट सेक्रेटरी का नाम है मैडम बीकाजी कामा। मैडम बीकाजी कामा ने 1907 के अंदर स्टटगढ़ के अंदर जो है तिरंगा लहराया था और मैडम बीकाजी कामा को बोला जाता है mother of revolutionary in India. Bal Gangadhar Tilak ji की बात करते हैं तो इन्होंने बोला था कि ये आपके महाराष्ट्र के अंदर नेशनलिज्म फैलाने के लिए मेन पर्सन ये थे। इनको बाल गंगाधर तिलक जी को लोकमान्य तिलक भी कहा जाता है। बाल गंगाधर तिलक जी ने 1916 के अंदर जो है आपका स्टार्ट किया था होम रूल लीग स्टार्ट करी थी, इन्होंने महाराष्ट्र में स्टार्ट करी थी और हेडक्वार्टर बनाए थे पुणे के अंदर। और सेम ईयर में एनी बेसेंट ने भी स्टार्ट करी थी, लेकिन हेडक्वार्टर वाज मद्रास अदियार के अंदर। Swaraj is my birth right and I shall have it इन्होंने बोला था। और इनको बाल गंगाधर तिलक जी को बोला जाता है father of Indian unrest. Father of Indian unrest मतलब भारत में असंतोष के जनक। किसने बोला था? ये बोला था वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था, वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था। आंसर इसमें क्या बनेगा? चलो जो भी आंसर डी बनेगा। एओ ह्यूम की बात करते हैं। एओ ह्यूम ने जो है आपकी आईएनसी खुलवाने में बहुत मदद करी थी। आपका 1885 में आईएनसी बनी थी और उस टाइम पे लॉर्ड डफरिन थे, लेकिन आईएनसी के जनक में कौन आते हैं, फादर में कौन आते हैं? एओ ह्यूम आते हैं। ये आईएनसी जो बनी थी आपका W C Banerjee was the first president. Bombay में हुआ था गोकुल दास तेजपाल कॉलेज में, लेकिन पहले डिसाइड कहाँ पे हुआ था? पुणे में। पुणे में आपका जो है कॉलरा फैला हुआ था, हैजा फैला हुआ था, जिसके कारण जो है बॉम्बे शिफ्ट हो गया था। समझ आया? बहुत सारी चीज़ें हैं, जितनी मर्जी याद कर लो बाल गंगाधर तिलक जी के लिए तो केसरी, मराठा, ये सब सही है आपके, ठीक है। लाठी क्लब इन्होंने स्टार्ट किया था। एक अगस्त 1920 को उनकी डेथ हो गई थी, जब जिस दिन जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च करी गई थी। डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी से बिलोंग करते हैं। फर्गुसन कॉलेज जो है इन्होंने स्टार्ट किया था आपका फर्गुसन कॉलेज, क्लियर। तो बहुत सारी चीज़ें संबंधित है इनमें, जी जी जी, बहुत सारी चीज़ें संबंधित है। इस इन चारों नाम जो है ना, इतने इतने पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। लेकिन ऐसे होता है कि जब मैं जब रिवाइज करवाता हूँ ना, जो पॉइंट मेरा जहाँ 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 जुड़ता चला जाता है मैं वो आपको बताता रहता हूँ। अगर आपको भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट आपको मिलता है ना, तो आप अपनी कॉपी में लिखते रहा करो और अपना दिमाग चलाने की कोशिश किया करो कि और क्या पॉइंट बन सकता है। जब भी मैं चीज़ होती है ना, मैं हमेशा चीज़ को लिंक करके शो करता हूँ कि हाँ आपको कहीं ना कहीं से जुड़ जाए जाके, ठीक है, तब जाके मैं सारे पॉइंट्स बताता हूँ आपको। जी समझ आ गया, क्लियर हो गया आप लोगों को? जी जी समझ आया जी। चलें आगे बढ़े, चलिए। ये कौन है? सर सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ये हैं आपकी इंडियन एसोसिएशन के आपके मेन पर्सन। इन्होंने इंडियन एसोसिएशन स्टार्ट करी थी विद आनंद मोहन बोस, और ये आपके डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट लड़ रहे थे। और इन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी के साथ जो है मर्ज कर गए थे, Indian national sorry Indian National Congress के साथ मर्ज कर गए थे 1886 के अंदर। और इन्होंने आपका जो है आपका इंडियन सिविल सर्विसेज exam किया था, बट रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के कारण इनको ज्वाइन नहीं करने दिया था। और इन्होंने रिपन कॉलेज भी स्टार्ट किया था, जिसे आप आजकल क्या कहते हैं, सुरेंद्रनाथ कॉलेज, जो 1882 के अंदर कोलकाता में स्टार्ट किया गया था। और इनका एक पेपर भी है दैट इज कॉल्ड बंगाली, ये भी आपको याद कर लेना है। ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। समझ आया जी? क्लियर हो गया? चलिए अगला बताओ, ये किसने बोला था?
15 अगस्त को ये बोला था कि दुनिया सो रही थी लेकिन भारत जो है अपनी स्वतंत्रता के लिए जाग गया था, ठीक है, और नई ऊंचाइयों को छू रहा था। ये स्टेटमेंट किसकी थी? ये थी जवाहरलाल नेहरू जी की। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के पहले प्राइम मिनिस्टर। डॉक्टर बाबू राजेंद्र प्रसाद जो हैं इनको कहते हैं गांधी ऑफ बिहार। इन्होंने इंडिया डिवाइडेड नाम की पुस्तक भी लिखी है। और कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के परमानेंट प्रेसिडेंट ये थे जो 11 दिसंबर को अपॉइंट किए गए थे। Otherwise doctor Sachchidananda Sinha, doctor Sachchidananda Sinha was the first president और ये टेम्परेरी थे और बाद में 11 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अपॉइंट कर दिया गया था। भीमराव अंबेडकर जी को बोला जाता है, इनको बोला जाता है ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन। महार कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, बाद में इन्होंने जो है बुद्धिज्म को अपना लिया था। गांधी अंबेडकर पैक्ट साइन हुआ था रिजर्वेशन के लिए, लेकिन गांधी अंबेडकर के बीच में साइन नहीं हुआ था, वो अंबेडकर और मदन मोहन मालवीय जी के साथ साइन हुआ था और जिन्हें आप 1932 का पूना पैक्ट भी कहते हैं। महा महात्मा गांधी, महात्मा गांधी हाफ नेकेड कब हुए थे? हाफ नेकेड का मतलब शर्ट पहनी इन्होंने बंद कर दी थी, लेकिन सिर्फ धोती के ऊपर रह गए थे मदुरई के अंदर। मदुरई किसे वो, मदुरई को क्या बोलते हैं हम? सिटी ऑफ फेस्टिवल बोला जाता है। महात्मा गांधी को महात्मा का टाइटल किसने दिया था? ये दिया था गुरुदेव। गुरुदेव का टाइटल किसने दिया था? ये गुरुदेव ने दिया था। गुरुदेव कौन है? That is that is Rabindranath Tagore ji. Rabindranath Tagore ji को गुरुदेव का टाइटल भी महात्मा गांधी जी ने दिया था। और इनके महादेव देसाई जो हैं, महादेव देसाई इनके प्राइवेट सेक्रेटरी हैं। यंग इंडिया और my experiment, young India, Navjivan, Harijan, ये सारे पेपर हैं किसके? महात्मा गांधी के। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ ये किसने बोला था? ये ये किसको क्या है? ये बुक है किसकी? महात्मा गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी है। समझ आया जी? तो ये याद रखना है सारे पॉइंट्स। चलिए जी, ये हैं चाचा नेहरू। चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेट किया जाता है 14 नवंबर को, इनकी बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। चलिए जी अगला बताइए, कौन सी ऐसी यूनियन टेरिटरी है जिनकी एक कॉमन हाई कोर्ट है? कौन सी ऐसी यूनियन टेरिटरी है जिनकी एक कॉमन हाई कोर्ट है? सो टोटल हाई कोर्ट्स कितनी है हमारी? 25 हाई कोर्ट्स हैं। हाई कोर्ट की बात करें तो पहली बार आया था आपका इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, और जिसके अकॉर्डिंग 1862 में हमारी जो है आपकी हाई कोर्ट स्टार्ट करी गई थी, पहले कोलकाता, then Bombay, <clears throat> then Madras के अंदर। और पहली प्रोविंशियल प्रांतीय जो है आपकी हाई कोर्ट स्टार्ट करी गई थी 1866 के अंदर इलाहाबाद के अंदर। और हाई कोर्ट में क्या होता है कि कॉमन हाई कोर्ट हो सकती है दो या दो से ज़्यादा राज्यों की। सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1956 के अंदर जो है ये बोला गया था दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स की कॉमन हाई कोर्ट हो सकती है। आंसर इसमें देखिए जी, ये बोल रहा है कि कॉमन हाई कोर्ट के ऊपर बात कर रहा है, तो देखो जी कहाँ के ऑप्शन बनेगा। लद्दाख और दिल्ली दूर दूर तक का नाता नहीं है, दिल्ली की अपनी हाई कोर्ट है। जम्मू कश्मीर और चंडीगढ़ ये भी दूर दूर तक का नाता नहीं है। जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख बिल्कुल ये बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अंडमान निकोबार जम्मू कश्मीर तो दूर दूर तक नहीं है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया?
जी क्लियर। चलिए, high court of Jammu Kashmir Srinagar के अंदर है। अगला बताओ। हम्म अगला क्वेश्चन बताओ फटाफट। इनमें से ऐसा कौन सा टेंपल है जो लार्जेस्ट रॉक कट टेंपल है आपका, एलोरा के अंदर है, महाराष्ट्र के अंदर है, इंडिया में? तो कौन सा टेंपल है ये? तो ये टेंपल है आपका Kailash temple. Kailash temple, Kailash temple का मतलब यहाँ पे क्या है, ये राष्ट्रकूट वंश ने बनवाया था, राष्ट्रकूट वंश ने बनवाया था कैलाश टेम्पल। और यहाँ पे आपकी जो है त्रिमूर्ति है, शिव भगवान की त्रिमूर्ति। और त्रिमूर्ति में शिव भगवान क्या है, एक प्रिजर्वर हैं, बना प्रिजर्व करने वाले, एक बनाने वाले क्रिएटर हैं, और एक डिस्ट्रॉयर, ख़त्म करने वाले हैं। तो ये सारे नाम जो हैं कैलाश के साथ जुड़ते हैं। Kailash temple that is Shiv मूर्ति, जो त्रिमूर्ति है वहाँ पे देखने को आपको मिलते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर। और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, राष्ट्रकूट में एक पर्सन है अमोघ वर्षा, ठीक है, और इन्होंने एक कैपिटल बनाई थी Manyakheta. Manyakheta was a capital, ठीक है, ये अमोघ वर्षा जी ने बनवाई थी और ये राष्ट्रकूट वंश के साथ संबंधित हैं। एलोरा की बात करूं तो एलोरा के अंदर जो है आपकी चौंतीस केव्स हैं। चौंतीस केव में सत्रह हिंदूज़ के लिए हैं, बारह ब्राह्मण्स के लिए हैं और सॉरी बारह बुद्धिस्ट के लिए हैं और पांच जो हैं जैन धर्म के लिए हैं। तो टोटल आपकी चौंतीस हो जाती हैं। और अजंता केव्स हैं, अजंता केव्स भी आपकी कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। और सारी की सारी केव्स जो हैं ये बुद्धिज़्म के साथ संबंधित हैं। और यहाँ पे जातक टेल्स लिखी गई हैं, the previous birth of Buddha भगवान की चीज़ें लिखी गई हैं। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, D option, that is Kailash temple is the correct answer, Kailash temple. Clear. चलिए अगला बताओ, बादाम जो होते हैं ये कौन से विटामिन के अंदर रिच होते हैं? बादाम जो होते हैं ये कौन से विटामिन के अंदर रिच होते हैं, ये आपका क्वेश्चन है। सो, यहाँ पे देखते हैं पहले विटामिन सी, पहले चलो आंसर लिखते हैं। विटामिन आमंड जो होते हैं, बादाम जो होते हैं विटामिन ए के अंदर रिच होते हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। विटामिन ई को हम क्या कहते हैं, टोकोफिरोल कहा जाता है। और इसको और क्या कहते हैं हम, ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जानते हैं। और अगर विटामिन ई की कमी हो जाए तो पर्सन स्टराइल हो जाता है, नपुंसक जिसे हम कहते हैं, और इसीलिए इसको एंटी स्टराइल विटामिन भी कहा जाता है। एंटी स्टराइल मतलब क्या हो गया कि जो आपका स्टरिलिटी को ख़त्म कर दे वो विटामिन इसको कहते हैं। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और उसके बाद विटामिन सी की बात करते हैं। विटामिन सी को हम क्या कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। जितने भी आपके जितने भी चीज़ें एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, विटामिन सी को कहा जाता है। और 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 इसकी कमी से हो जाता है स्कर्वी रोग। स्कर्वी, स्कर्वी का मतलब क्या होता है, जो मसूड़े होते हैं ना, मसूड़ों से ब्लड निकलने लग जाता है। विटामिन ए की बात करें तो इसको हम रेटिनॉल कहते हैं और इसकी कमी से दो रोग होते हैं, कौन कौन से, जीरो ऑप्थेल्मिया, जीरोप्थैल्मिया का मतलब क्या होता है कि आंखें सूखी पड़ जाती हैं। और दूसरा नाइट ब्लाइंडनेस, रात को दिखना बंद हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस होने लग जाती है, ठीक है, ये ध्यान रखना। आंसर इसमें जो भी है। विटामिन डी की बात करें तो इसको हम कैल्सीफेरोल कहा जाता है, कैल्सीफेरोल, कैल्सी मतलब कैल्शियम कंटेनिंग विटामिन कहते हैं। विटामिन डी की बात करें तो इसको हम सनशाइन विटामिन के नाम से भी हम जानते हैं, सनशाइन विटामिन के नाम से भी जानते हैं। विटामिन डी की अगर कमी हो जाए तो रिकेट्स रोग हो सकता है और ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोमलेशिया भी इसको कहा जाता है, ऑस्टियोमलेशिया, ठीक है, याद रखिए। और ये आपका जो विटामिन डी है ये कैल्शियम कंटेनिंग विटामिन है और जिसमें हड्डियों के ऊपर असर पड़ जाता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, right answer C option, vitamin E. अगला बताओ। हम्म, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का एक्ट पास हुआ था, ठीक है। हमारे संविधान का 75% हिस्सा हमने यहाँ से लिया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से। और इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के लिए जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या बोला था? जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला था दैट इज ये क्या बोला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के, हाँ, it's a new act of slavery. Jawaharlal Nehru ji ने बोला था new act of slavery word use किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के लिए। 75% हिस्सा हमने संविधान का यहीं से लिया है, लेकिन कुछ मॉडिफिकेशन करके, समझ आया। अब क्वेश्चन ये है कि इसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूड करी गई थी। डायआर्की इन प्रोविंसेस, गलत बात है। डायआर्की द्वै शासन की बात जिसमें आपकी ट्रांसफर पावर और रिजर्व पावर रखी गई थी, ये आपका 1919 के एक्ट में लिखा गया था, मॉन्टेक्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म में, तो ए ऑप्शन तो बनेगा ही नहीं। दूसरा जो bicameral legislature at the central level, bicameral legislature जिसमें दो सदनों की बात करी गई थी, ये भी आपका 1919 के अंदर जो है प्रावधान देखने को आपको मिला था, 1919 के अंदर ये प्रावधान देखने को मिला था, ठीक है। और ठीक है, हम्म, एक चीज बताता हूं, इसमें क्वेश्चन ध्यान से समझिए क्या बोल रहा है। Bicameral legislature at the central level, जो बच्चे सी आंसर बोल रहे हैं उनका गलत कैसे हो रहा है मैं बता रहा हूं। इन्होंने बोला था इंट्रोड्यूस्ड, इंट्रोड्यूस्ड की बात चल रही है जब पहली बार आया, ठीक है जी हाँ, इंट्रोड्यूस की बात चल रही है, हाँ बिल्कुल सही। 1919 में अनाउंस हुआ था, लेकिन लागू कब हुआ था आपका 1935 में लागू हो गया था। तो इसका आंसर ये तो बनेगा, सेकंड ऑप्शन बनेगा, सही आंसर बनेगा। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी, प्रांतों को सारी स्वतंत्रता दे दी गई थी, ये भी सही है। फेडरल कोर्ट स्टार्ट करी गई थी, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या बनेगा, B C D is the correct answer. ध्यान से समझिए, इन्होंने 1935, एक सेकंड रुकिए, introduced in India by the government. अच्छा ये ये एक पॉइंट दिखाता हूं आपको, इसका जो आंसर बनेगा ना वो आपका सी और डी बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। पहली बात ध्यान से समझिए क्या वर्ड यूज कर रहा है। इसने बोला इंट्रोडक्शन की बात चल रही है 1935 के एक्ट के अकॉर्डिंग इंट्रोडक्शन।
बाई कैमरल लेजिस्लेचर जो वर्ड यूज हुआ था पहली बार, बाई कैमरल लेजिस्लेचर 1919 में इंट्रोड्यूस हुआ था, लेकिन लागू नो डाउट कि 1935 के एक्ट के अकॉर्डिंग हुआ था, लेकिन इंट्रोडक्शन नहीं थी उसमें। इंट्रोडक्शन जो हुई थी वो 1919 के एक्ट में हुई थी, तो इसीलिए हम बी स्टेटमेंट को भी गलत टिक करेंगे। तो इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा सी और डी। समझ आया? नहीं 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 नहीं, सी और डी बनेगा भाई, इसमें बी ऑप्शन बनेगा, सी और डी बनेगा, सी और डी बनेगा, बी ऑप्शन, बी ऑप्शन बनेगा, सी और डी। क्लियर हो गया? चलें आगे। चलिए, गवर्नर जनरल की बात चल रही है, गवर्नर जनरल की बात चल रही है किसकी? 1885 में कौन था? अभी मैंने एक्सप्लेनेशन में आपको समझाया था लॉर्ड डफरिन, जिसके टाइम पे क्या बनी थी आपकी आईएनसी बनी थी। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। लॉर्ड रिपन की बात करें तो 1881 के टाइम पे थे ये, जब आपका फैक्ट्री एक्ट आया था, फैक्ट्री एक्ट आया था जिसमें आपकी लेबर कंडीशन को इंप्रूव करने की बात करी गई थी। लॉर्ड रिपन को बोला जाता है, क्या बोला जाता है? Father of local self government in India बोला जाता है। लॉर्ड लिटन, इनको रिएक्शनरी वाइसरॉय बोला जाता है, वाइसरॉय ऑफ रिवर्स कैरेक्टर बोला जाता है, अनपॉपुलर वाइसरॉय बोला जाता है। इन्होंने 1876 में केसरी हिंद का टाइटल दिया था, किसको? क्वीन विक्टोरिया को दिया था, और उसी टाइम आपके जो है फेमीन आ रखे थे इंडिया के अंदर। 1878 में इन्होंने वर्नैकुलर प्रेस एक्ट पास किया था, और इन्होंने 1878 के अंदर ही वर्नैकुलर प्रेस एक्ट के साथ साथ आर्म्स एक्ट भी पास किया था। वर्नैकुलर प्रेस एक्ट का मतलब ये था कि अगर कोई इंडियन न्यूज़पेपर छाप रहा है तो पहली कॉपी मेरे पास आएगी और इसमें मैं देखूंगा कि हमारे अगेंस्ट तो नहीं कुछ लिखा हुआ। अगर किसी बंदे ने अगेंस्ट लिखा हुआ है तो उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाता था, फाइन लगता था। आर्म्स एक्ट का मतलब क्या था? आर्म्स एक्ट का मतलब ये था कि अगर यूरोपियन बंदूकें रख रहे हैं तो उनको लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर कोई इंडियन रख रहा है तो उनको लाइसेंस लेने की जरूरत पड़ेगी। तो ये लॉर्ड लिटन के टाइम पे हुआ था। लॉर्ड मायो, लॉर्ड मायो कौन है जी? लॉर्ड मायो ने पहली बार बताया था आपका फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में बताई थी, बात करी थी, फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में पहली बार बात करी थी। समझ आया जी? आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer. Lord Dufferin is the right answer, Lord Dufferin. अगला बताओ, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, मतलब कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूज हो सकते हो आप, कंफ्यूज हो सकते हो। The boiling point of water in Fahrenheit scale is, देखिए मैं आपको सारे पॉइंट बताता हूं, फारेनहाइट में बाद में निकालेंगे लेकिन पहले बताते हैं। देखिए मैक्सिमम डेंसिटी वाटर की कब होती है? 4 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर, घनत्व जिसे हम कहते हैं। बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर, और 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर और, और क्या पॉइंट होते हैं? वाटर की डेंसिटी और बॉइलिंग पॉइंट ये हो गया, चलो जो भी आएगा आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट हो गया। अब क्वेश्चन ये है, इसका फॉर्मूला होता है, मैंने आपको बताया कार जो होता है formula that is C divided by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, इसका फॉर्मूला होता है। C is Celsius, F is the Fahrenheit होता है। अब सेल्सियस का क्या है, बॉइलिंग पॉइंट आपको पता है सेल्सियस में कितना होता है, hundred. So hundred divided by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty. तो यहाँ पे क्या बन जाएगा वन, यहाँ पे चाहेगा one eighty is equal to F minus thirty two और एफ कितना बन जाएगा यहाँ पे टू वन टू बन जाएगा। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा right answer. Two one two Fahrenheit is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को। जो मर्जी फॉर्मूला शॉर्टकट जैसे मर्जी यूज करिए, फॉर्मूला आपको यूज करना आना चाहिए। और इसका एक फॉर्मूला और होता है C by hundred is equal to K K minus two seventy three point one five divided by hundred, ये भी आपका फॉर्मूला होता है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और यहाँ पे देखिए जी, ये बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो यहाँ पे 98.6 आएगा। 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर वाटर बॉयल करता है तो यहाँ पे 212 आएगा। और यहाँ पे वाटर फ्रीज कर जाता है जीरो डिग्री के ऊपर, तो यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट कितना आ जाएगा वाटर का फारेनहाइट में 32 डिग्री फारेनहाइट हो जाएगा। तो ये सारे आपको पता होने चाहिए। क्लियर हो गया आप लोगों को। और आपका सेल्सियस और फारेनहाइट कब बराबर हो जाता है, माइनस फोर्टी के ऊपर बराबर हो जाता है। और हमारे इसमें क्या होता है, मरकरी होता है, मरकरी जम जाता है माइनस थर्टी नाइन डिग्री के ऊपर जम जाता है। अगर मैं बात करूं मरकरी जो है पारा, पारा जो है लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर के ऊपर, लेकिन जम कब जाता है, माइनस थर्टी नाइन के ऊपर जम जाता है। अब अगर आपसे पूछा जाए माइनस थर्टी नाइन के ऊपर तो जम तो गया, माइनस थर्टी नाइन के ऊपर जम तो गया, ठीक है, लेकिन बात यहाँ पे एक चीज आपकी और आती है क्या, कि अगर हम बात करें कि मैंने माइनस फोर्टी मापना हो, माइनस फिफ्टी मापना हो, तो मैं कौन सा आपका थर्मोमीटर यूज करता हूँ, एल्कोहल थर्मोमीटर यूज किया जाता है, एल्कोहल थर्मोमीटर यूज किया जाता है अगर हमने अगला टेम्परेचर मापना हो माइनस फोर्टी, माइनस फिफ्टी वगैरह, ठीक है जी। अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट। ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। हम्म <clears throat> Who took the title Vikramaditya? Vikramaditya का टाइटल इनमें से किसने लिया था? विक्रमादित्य का टाइटल इनमें से किसने लिया था, ये क्वेश्चन है आपका। विक्रमादित्य का टाइटल इनमें से किसने लिया था? तो विक्रमादित्य का टाइटल लिया था चंद्रगुप्त सेकंड ने, चंद्रगुप्त सेकंड ने ये टाइटल लिया था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। चंद्रगुप्त द्वितीय वही है जिनके टाइम पे फाहियान आया था, पह, पहला चाइनीज पिलग्रिम, पहला चाइनीज पर्सन जो आया था फाहियान आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पे, और ये वही हैं जिनके नाम पे आयरन पिलर मेहरौली के अंदर देखने को आपको मिलता है, आयरन पिलर मेहरौली के अंदर। समझ आया आप लोगों को जी। और यहाँ पे चंद्रगुप्त वन जो हैं आपके, चंद्रगुप्त वन की बात करते हैं, महाराज अधिराज इनको कहा जाता है, ठीक है। और real founder of, real founder of Gupta empire भी इनको कहा जाता है। समुद्रगुप्त की बात करते हैं तो इनको कविराज के नाम से भी जानते हैं और इनको नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। Napoleon of India V S Smith ने बोला था। प्रयाग प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन जो है इनके नाम के ऊपर है, जो आपकी हरिसेन की इंस्क्रिप्शन है। स्कंदगुप्त वही पर्सन है जिन्होंने हुन्स का अटैक को, हुन्स का अटैक फेस किया था, हुन अटैक का फेस किया था। समझ आया? आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। अगला बताओ जी। जी जी जी, बहुत बढ़िया। अगला आंसर बताइए जल्दी से जल्दी, क्वेश्चन देखिए और आंसर बताइए, क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा जी। क्वेश्चन है vitamin D is present in, vitamin D की बात चल रही है। विटामिन डी जो है कैल्शियम हड्डियों के लिए, लीवर में होता है, मिल्क में होता है, फिश ऑयल के अंदर होता है। तो all of these is the correct answer. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सभी में देखने को आपको मिलता है ये, लेकिन कुछ पॉइंट्स आपको मैं बता दूं। विटामिन डी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, कैल्सीफेरोल, सनशाइन विटामिन, रिकेट्स कमजोरी के कारण, मतलब कमी के कारण रिकेट्स होता है, ऑस्टियोमलेशिया भी कमी के कारण देखने को मिलता है। लीवर हम बात करते हैं, largest gland of the body है, ग्लाइकोजन यहाँ पे स्टोर होता है, यूरिया यहाँ पे बनता है और यूरिया यहाँ पे बनता है, फाइब्रिनोजन प्रोटीन यहाँ पे बनता है जो आपका कंपल्सरी प्रोटीन है for the blood clotting, heparin protein यहाँ पे बनता है जो आपका ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देता, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देता शरीर के अंदर। मिल्क की बात करते हैं, मिल्क में सभी चीज़ें होती हैं लेकिन दो चीज़ें नहीं होती, एक तो विटामिन सी नहीं होता और एक आपका आयरन नहीं होता। विटामिन सी सारा का सारा प्लांट फूड से मिलता है और विटामिन सी आपका हेल्प करता है आयरन की एब्जॉर्प्शन में, तो इसका मतलब दोनों चीज़ें इसमें नहीं मिलती। फिश ऑयल, फिश ऑयल के अंदर होते हैं ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी देखने को आपको मिलते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी देखने को मिलते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, डी ऑप्शन। समझ आया? ये वाले आपके विटामिन डी के जो हैं पार्ट हैं। वन वर्ल्ड नो हंगर, एक संसार नो हंगर, ठीक है, hunger, one world no hunger, ये एक इनिशिएटिव था कौन सी कंट्री का, मतलब पूरा संसार एक संसार है और इसके अंदर हम कभी भी किसी को भूखा नहीं मरने देंगे। और ये एक जो है एक आ, जी, ये एक इनिशिएटिव है। किसका इनिशिएटिव था ये? जर्मनी का इनिशिएटिव था। और एशिया में से सिर्फ एक ही कंट्री जो है अडॉप्ट करी गई थी, मतलब इन्होंने जो जिसको बोला था कि आप ये वाला प्रोग्राम चलाइए वन वर्ल्ड वन हंगर का, ठीक है, ये चूज करी गई थी इनिशिएटिव के लिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा right answer. Germany is the correct answer. Who is called, किसने यूनिफिकेशन करी थी जर्मनी की? तो वो करी थी बिस्मार्क ने। Bismarck is known for the unification of Germany. और आपको मैंने बताया था बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है, वल्लभ भाई पटेल जी को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा right answer, A option, Germany is the correct answer. अगला बताओ जी, प्रेस्टिजियस टाइलर पुरस्कार, प्रतिष्ठित जो है टाइलर पुरस्कार जो है वो किस चीज से संबंधित है, किस चीज के साथ ये संबंधित है, ये आपको बताना है। प्रेस्टिजियस टाइलर प्राइज ये संबंधित है आपकी इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा right answer. Environment protection is the correct answer. Environment protection clear, environment के साथ आपको पता होना चाहिए UNEP, United Nation Environment Programme, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नैरोबी कीनिया के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन में आपका जो है यूएनईपी तो जुड़ता ही है। Green peace, green peace headquarter याद करने हैं, ग्रीन पीस के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? That is in the Amsterdam, Amsterdam Kenya के, Amsterdam, Amsterdam that is in the Netherland, Netherland की कैपिटल, क्लियर, उसके अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आपका आया था 1986 के अंदर, 1986 के अंदर। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। प्रेस्टिजियस टाइलर पुरस्कार, ये आपका पुरस्कार है जी, ये इनको मिला है for the of the natural capital. ये देखिए जी डॉक्टर ग्रेचन सी डेली, ठीक है, और इट्स कॉल्ड पवन सुखदेव, इनको जो है अवार्ड मिला है, that is Tyler prize for the environment protection. अगला देखिए, आंसर दीजिए। हम्म, द वर्क मंगल भारत, एक वर्क है the Mangal Bharat was written by, किसके द्वारा लिखा गया था ये मंगल भारत किसके द्वारा लिखा गया था, कौन से नेशनल लीडर द्वारा? आचार्य विनोबा भावे जी द्वारा ये लिखा गया था। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। ये वही पर्सन है जिन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह किया था नाइनटीन फोर्टी, फोर्टी और फोर्टी वन में पावनार से, ठीक है। और ये जो है पहले सत्याग्रही थे जो पकड़े गए थे, और दूसरे सत्याग्रही थे जवाहरलाल नेहरू जी जो पकड़े गए थे आपके इंडिविजुअल सत्याग्रह के अंदर। अरविंदो घोष जो हैं संबंधित किसके साथ हैं? पुडुचेरी के अंदर इन्होंने आश्रम स्टार्ट किया था। बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं। रविंद्रनाथ टैगोर तो कोई है ही नहीं आ, आपका, हाँ रविंद्रनाथ टैगोर सॉरी, ये बी होता है ना, मेरे को वी सुना, मतलब वी दिखा तो इसे थोड़ा सा गड़बड़ होगी। रविंद्रनाथ टैगोर जी गीतांजलि पुस्तक, काबुली वाला पुस्तक और बार्ड ऑफ बंगाल भी इसको इनको कहा जाता है। ठीक है, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, Acharya Vinoba Bhave is the correct answer. Mangal Bharat इनका एक काम है, आचार्य विनोबा भावे। अगला बताइए जी, जोनल काउंसिल जो है आपकी किसके अकॉर्डिंग बनी है? जोनल काउंसिल जो बन, बनी है आपकी वो किसके अकॉर्डिंग बनती है जी? जोनल काउंसिल है कितनी? छः है आपकी। छः कैसे? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। एक है आपकी सेंट्रल, ठीक है, एक सेंट्रल, और इसके अलावा 1972 में भी बनी है आपकी, that is a north east, north east बनी, और छह टोटल काउंसिल है आपकी। तो ये जोनल काउंसिल जो है आपकी स्टेट ऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था उसके अकॉर्डिंग बनी, तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। स्टेट ऑर्गेनाइजेशन एक्ट के अकॉर्डिंग जो है ये जोनल काउंसिल बनी। इसके अंदर सारे चीफ मिनिस्टर और प्लस इस जोनल काउंसिल के जो हेड होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, वो होते हैं home minister. Home minister is always the chairperson of the that is zonal council. और अलग बात है कि हाँ चीफ मिनिस्टर सारे स्टेट्स के भी देखने को आपको मिलते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, right answer B option. State reorganisation act के अकॉर्डिंग जो है ये बनाया गया था। ये इस्टेब्लिशमेंट पूछ रहा है कि किसके द्वारा इस्टेब्लिशमेंट किया गया था, आर्टिकल नहीं पूछ रहा, वो इस्टेब्लिशमेंट पूछ रहा है। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, right answer. B option is the correct answer. ये देखिए establish by the state reorganisation act 1956, शायद आपको नहीं दिख रहा होगा बट मैंने आपको बता दिया, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। अगला बताओ। अरे भाई वो उस अनुच्छेद में है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसके अकॉर्डिंग इस्टेब्लिश किया गया है। इस्टेब्लिशमेंट आपकी स्टेट ऑर्गेनाइजेशन एक्ट के द्वारा की गई है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के द्वारा जी। चलिए, saffron is obtained from which part of the plant? Saffron जो होता है आपका केसर, किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो ये हमेशा प्राप्त होता है आपका स्टिग्मा और स्टाइल से। स्टिग्मा और स्टाइल से प्रोड्यूस किया जाता, मतलब कैप्चर करते हैं इसको, ये वाला पार्ट, स्टिग्मा और स्टाइल वाला पार्ट। क्लियर हो गया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सेफ्रन जो है वर्ल्ड वाइड सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कहाँ पे होता है? ईरान के अंदर, और इंडिया में आपका आ, के, आ, जो है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में एक जगह है, आ, मतलब जम्मू कश्मीर में एक जो आपकी लैंड है दैट इज कॉल्ड करेवाज, तो वहां से प्रोडक्शन होती है आपकी सेफ्रन की। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer. Stigma and style is the correct answer, stigma and style. Clear ji, C option बनेगा right answer, C option, stigma and style. Next देखिए, Protein digestion takes place in which part of the body? शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन होता है? शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन होता है ये बताना है। Protein digestion takes place in which part of the body, जल्दी से जल्दी बताओ जी। देखिए पहली बात करते हैं माउथ की। तो माउथ में जब हम खाना खाते हैं तो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होता है, क्योंकि माउथ के अंदर होता है सलाइवरी अमाइलेज, जिसे आप क्या कहते हैं टाइलिन, और एक होता है माल्टेज, ये शुगर की डाइजेशन करवाता है, कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन करवाता है। आंसर इसमें ये कार्बोहाइड्रेट का है। इसोफेगस को फूड पाइप कहते हैं। फिर आ गया स्टमक। स्टमक के आपके दो एंजाइम होते हैं, पेप्सिन और रेनिन। ये दोनों क्या करते हैं, प्रोटीन की डाइजेशन करते हैं। और इसमें रेनिन एंजाइम जो है आपका, ये मिल्क की डाइजेशन को करवाता है। मिल्क में एक प्रोटीन प्रेजेंट होती है कैसीन, इसको हम कैसीनोजन में कन्वर्ट करवा देता है कौन, दैट इज रेनिन एंजाइम। समझ आया। और इंटेस्टाइन की अगर हम बात करें, आंत की बात करते हैं, तो दो तरीके की इंटेस्टाइन होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन और एक लार्ज इंटेस्टाइन। छोटी आंत, बड़ी आंत। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर फाइनल डाइजेशन होती है और आपका मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन देखने को आपको मिलती है आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन में सिर्फ और सिर्फ वाटर की एब्जॉर्प्शन देखने को आपको मिलती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन। पहली बार आपकी डाइजेशन जो प्रोटीन की होती है वो स्टमक में होती है। प्रोटीन किससे बना होता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का। Nitrogen is a essential part for the protein. Protein किससे बने होते हैं, अमीनो एसिड के बने होते हैं। अमीनो एसिड होते हैं ट्वेंटी, दस आपके इसेंशियल, दस आपके नॉन इसेंशियल। इसेंशियल जो होते हैं आवश्यक, जो हमें खाने से लेने पड़ते हैं, हमारी बॉडी नहीं बनाती। दस होते हैं नॉन आवश्यक, नॉन इसेंशियल और अनावश्यक कहा जाता है। इसका मतलब होता है कि हमें खाने से लेने नहीं पड़ते, हमारी बॉडी खुद बनाती है वो वाले प्रोटीन। समझ आया? तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा right answer. Stomach is the correct answer, stomach. Clear. अगला देखिए, The following date is mentioned in the preamble of the Indian Constitution. The following date is, is, uh, mentioned in the preamble of the Indian Constitution. भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित तारीख का उल्लेख है। मतलब प्रियम्बल को कब हमने मेंशन किया था, जल्दी से जल्दी बताइए। प्रियम्बल की डेट के अंदर, प्रियम्बल के अंदर कौन सी डेट जो है यहाँ पे लिखी गई है जी, कब अडॉप्ट कब करा गया है यही पूछ रहा है वो जी। जी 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 हाँ, छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन की बात करी गई है। ये लागू कब हुआ था, छब्बीस जनवरी को लागू हुआ था, लेकिन मेंशन क्या किया गया है, छब्बीस नवंबर को मेंशन किया गया है। प्रियम्बल जो होता है प्रस्तावना जिसे हम कहते हैं, और प्रीफेस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इसको कहा जाता है, प्रीफेस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। और प्रियम्बल जो है आपका प्रीफेस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, और प्रियम्बल में एक ही बार अमेंडमेंट हुई है, that is forty second amendment act nineteen seventy six, clear, जिसमें आपका सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी तीन वर्ड ऐड किए गए थे। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को जी।
क्लियर हो गया आप लोगों को? और 26 नवंबर को हम क्या कहते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन डे भी कहा जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन डे। ये आपका प्रियम्बल, और प्रियम्बल हमने किसको दिया है? To the people of India. अगला बताइए, इनमें से कौन सा ऐसा एनिमल है जो कोल्ड ब्लडेड है, जिसका ठंडा खून है? ठंडा खून का मतलब क्या हो गया? कोल्ड ब्लडेड का मतलब हो गया, देखिए दो चीजें होती हैं, we are warm blooded. Warm blooded का मतलब क्या होता है कि सराउंडिंग्स के अकॉर्डिंग देख के अपना टेम्परेचर चेंज करने ला। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड है, लेकिन अगर हम पहाड़ों में चले जाएं ना तो एक दो डिग्री का ही फर्क पड़ता है। ऐसे नहीं कि आप बिल्कुल आप पच-, 5 डिग्री के ऊपर आपका शरीर का ब्ल-, टेम्परेचर उतना हो जाएगा, नहीं, हमारा सराउंडिंग्स के अकॉर्डिंग बॉडी टेम्परेचर वैसा हो जाता है, तो that is called warm blooded. लेकिन अगर सराउंडिंग्स के अकॉर्डिंग जो टेम्परेचर नो जो चेंज नहीं कर पाता उसके हम क्या कहते हैं? कोल्ड ब्लडेड कहते हैं। तो इसमें कौन सा स्पीशीज है जो कोल्ड ब्लडेड है? That is shark. Shark नहीं है cold, shark is a cold blooded. Shark जो है आपका टेम्परेचर नहीं चेंज कर सकती, डॉल्फिन कर सकती है, वेल कर सकती है, पोरपॉइज जो भी है ये कर सकते हैं, तो टोटोइज होगा, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer, shark is the correct answer. Clear हो गया आप लोगों को जी। ये है वार्म ब्लडेड और ये है आपके कोल्ड ब्लडेड। इसकी फोटो लेनी है ले लीजिए, आपको पता लग जाएगा, आपको एग्जाम्पल्स पता लग जाएंगी और भी। क्लियर जी। अगला बताओ, लेमन के अंदर कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? लेमन के अंदर, नींबू में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है बताइए। देखिए जी, मैलिक एसिड की बात करते हैं तो मैलिक एसिड होता है आपका एप्पल में, सेब के अंदर, और सेब के अंदर होता है लोहा, दैट इज आयरन रिच होता है। सिट्रिक एसिड होता है आपका लेमन के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। कार्बोनिक एसिड होता है सोडा वाटर के अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी होती है इसमें। पिक्रिक एसिड हम कहते हैं आपके, अ, जो वो होता है दैट इज, अ, जो हमारा दैट इज ट्राईनाइट्रोफिनॉल कहते हैं, टीएनपी कहा जाता है, ट्राईनाइट्रोफिनॉल कहते हैं। और पिक्रिक एसिड होता है आपका जो बॉम्ब वगैरह बनाने में कहते हैं एक्सप्लोजिव, एक्सप्लोजिव कहा जाता है पिक्रिक एसिड को, समझ आया? दैट इज ट्राईनाइट्रोफिनॉल इसको कहा जाता है। Two four six, two four six trinitrophenol कहा जाता है पिक्रिक एसिड को। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। अगला बताओ, अगला बताइए, अगला कौन सा विटामिन जो होता है आरबीसी सेल की फॉर्मेशन में आपको हेल्प करता है, रेड ब्लड सेल की फॉर्मेशन में आपको हेल्प करता है। देखिए रेड ब्लड सेल में दो आपके आते हैं, एक तो आपका आता है फोलिक एसिड, एक होता है साइनोकोबालामिन, ठीक है। ये दोनों आपके आरबीसी बनाने में हेल्प करते हैं। फॉलिक एसिड होता है विटामिन बी नाइन, ये होता है विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option is the correct answer. RBCs के अंदर जो होता है न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन दो आपकी स्पीशीज हैं जिनके अंदर दो न्यूक्लियस होता है, वो कौन कौन सी? आरबीसीज के अंदर किसी भी स्पीशीज में न्यूक्लियस नहीं होता, सिर्फ दो स्पीशीज हैं आपकी, एक तो कैमल और एक लामा। कैमल और लामा के अंदर जो है आपका आरबीसीज के अंदर न्यूक्लियस होता है। एंड आरबीसीज डिस्ट्रॉय कहाँ पे होते हैं? 120 दिन के बाद, that is in the spleen and liver. Spleen is called the graveyard of RBCs. Otherwise spleen तो है ही है, लेकिन साथ के साथ जो है स्प्लीन के साथ साथ कौन हो सकता है आपका? स्प्लीन के साथ साथ हो सकता है आपका that is, uh, liver, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम, मैक्सिमम खत्म कहाँ पे होता है? स्प्लीन में, ध्यान रखना। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। थायमिन की अगर मैं बात करता हूँ, विटामिन बी वन को कहते हैं। बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी रोग होता है, berry berry. Riboflavin vitamin B two को कहते हैं, ठीक है। और नियासिन जो होता है विटामिन बी थ्री को कहते हैं। विटामिन बी फाइव होता है आपका, विटामिन बी फाइव, और इसको हम क्या कहते हैं? पेंटोथेनिक एसिड कहा जाता है। और vitamin C is called ascorbic acid, vitamin D is called calciferol, vitamin E is called आपका tocopherol, vitamin K is called phylloquinone और फाइलोकिनॉन कहा जाता है। सारे विटामिन के मैंने आपके साइंटिफिक नेम भी बता दिए, केमिकल नेम बता दिए। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर बी ऑप्शन। चलिए जी अगला आंसर बताइए। हम्म, ये आर्टिकल्स बताना है आपको किसके साथ क्या संबंधित है। Right to equality, right to equality जो है आप सारे इक्वल हैं कानून की नज़र में और सभी चीज़ों में इक्वल हैं आप लोग, ठीक है। तो that is the 14 to 18 number article तक आता है, ये बनेगा दूसरा ऑप्शन। फ्रीडम वाला जो आता है ये बनेगा आपका 19 से 22, यानी कि आपका तीसरा ऑप्शन। कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज का आता है जिसे आप कहते हैं, अ, 32 number article, that is heart and the soul of Indian constitution. Freedom of religion की अगर हम बात करें तो ये कौन सा होता है? 25 से 28 वाला, ये होता है वन ऑप्शन। तो देखो जी क्या बनेगा, two three two three four one, कहाँ पे ऑप्शन ए? ए ऑप्शन ही बनेगा right answer. 2341 is the correct answer, 2341 is the correct answer, 2341। चलिए अगला बताइए। हम्म, प्रोजेक्ट सनराइज जो होता है एक प्रोग्राम है जो नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स के अंदर स्टार्ट किया गया था। किस चीज को खत्म करने के लिए ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था नॉर्थ ईस्ट इंडिया में? प्रोजेक्ट सनराइज, ये प्रोजेक्ट जो सनराइज है आपका किस चीज के लिए था? ये था आपका programme that is for the AIDS, AIDS को एलिमिनेट करने के लिए। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। एड्स क्या है? That is acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome इसको कहा जाता है, acquired immuno deficiency syndrome. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option is the correct answer, AIDS. Clear? Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम को हम क्या कहते हैं आपका, that is ads कहा जाता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। क्लियर? और इसके अंदर वायरस होता है आपका H I V virus, immuno immuno human immuno virus, जिसमें आपके टी सेल्स के ऊपर आपको इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। और टी सेल्स के ऊपर इफेक्ट पड़ता है एड्स के अंदर, टी सेल के ऊपर। और, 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 और क्या कह सकते हैं हम एड्स के साथ क्या चीज़ें संबंधित हैं। एंड फर्स्ट दिसंबर is called आपका एड्स डे कहा जाता है। और इसका टेस्ट होता है एलाइजा, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे जिसे हम कहते हैं। मलेरिया की बात करते हैं तो मलेरिया होता है आपका आरबीसीज और लीवर के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। सबसे ज़्यादा फीमेल एनोफिलीज, फीमेल एनोफिलीज जो है आपका मच्छर है जो काटता है, जो मलेरिया फैलाता है। पोलियो, पोलियो वायरस के कारण हो सकता है। टीबी, बीसीजी वैक्सीन होती है, बैसिलस कालमेट ग्यूरिन होती है। ट्यूबरक्लोसिस का बैक्टीरिया होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई। और दूध के अंदर भी, मिल्क के अंदर भी जो है आपका टीबी का बैक्टीरिया हो सकता है। इसीलिए दूध को गर्म करके हमेशा पीना चाहिए, क्योंकि अगर काउ मिल्क, काउ मिल्क के अंदर या काउ के अंदर कहीं पे भी, काउ, बफेलो, गोट किसी के अंदर भी बैक्टीरिया है और वो दूध में भी अगर आ गया तो दूध में अगर आ गया तो ऑब्वियसली बात है आपके ऊपर भी नुकसान पहुंचा सकता है। तो ध्यान रखना ये चीज़। क्लियर हो गया जी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, AIDS is the correct answer, AIDS. अच्छा, एड्स का जो बैक्टीरिया है वो आरएनए है, आरएनए वायरस होता है उसके अंदर, आरएनए जो वो होता है। चलिए जी अगला आंसर बताइए। वो कर दिया था, हम्म नहीं,
एक हफ्ते के हफ्ते।
चलिए जी अगला देखते हैं। <clears throat> For which committee of the parliament the CAG renders his service. ध्यान से समझिए क्या कहता है। कंट्रोलर एंड ऑडिटर general ने जो है ये आपकी सर्विसेज की बात चल रही है, तो क्या होगा जी, क्या की बात चल रही है। कैग का आर्टिकल नंबर होता है 148। ये अपनी रिपोर्ट देता है प्रेसिडेंट को और पार्लियामेंट में आती है। देन पब्लिक अकाउंट कमेटी इसको संभालती है। पब्लिक अकाउंट कमेटी जो होती है आगे रिपोर्ट पब्लिश कर देती है क्या की, और बुला बोला जाता है कि हाँ आ, कि इसने जो है घोटाला निकाल दिया। और इसकी इसीलिए कैग को हम बोलते हैं eye and ear of public account भी बोला जाता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर 22 लोग होते हैं, 15 आपके लोकसभा से, 7 आपके राज्यसभा से होते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी और एस्टिमेट कमेटी को बोला जाता है सिस्टर कमेटीज और ट्विन कमेटीज बोला जाता है। एस्टिमेट कमेटी में 30 लोग होते हैं और 30 के 30 लोकसभा से होते हैं। पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी की बात करते हैं तो इसमें भी 22 लोग होते हैं, 15 लोकसभा से और 7 आपके राज्यसभा से। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। इन तीनों को हम बोलते हैं फाइनेंशियल कमेटीज बोला जाता है, फाइनेंशियल कमेटीज। चलिए अगला आंसर बताइए। जी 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 बहुत बढ़िया। अगला आंसर बताइए क्या बनेगा। इंडियन इकोनॉमी के लिए पार्ट है, इंडियन इकोनॉमी के लिए कौन सी करेक्टरिस्टिक फीचर नहीं बनता? इन इंडियन इकोनॉमी के लिए कौन सा करेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है हमारे देश के अंदर? जी, इंडियन इकोनॉमी के अंदर कौन सा फीचर जो पॉइंट है आपका नहीं बनता? आंसर बताओ। हम्म, कौन सा करेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है ये पूछ रहा है। देखिए जी, हमारे इंडियन इकोनॉमी के अंदर करेक्टरिस्टिक फीचर कौन सा नहीं है? हमारे देश में पॉपुलेशन ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल सही है। हमारे देश में डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है, ये बिल्कुल सही है। डिस्गाइज का मतलब होता है प्रच्छन्न बेरोजगारी। इसका मतलब क्या होता है कि अगर हम एग्रीकल्चर फील्ड में देखते हैं, फील्ड में देखते हैं तो आपको पता होगा कि जो लोग पांच लोग काम करते हैं, पांच की जगह के ऊपर दस काम कर रहे हैं, जिससे क्या होता है आपकी जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होती है वो जीरो हो जाती है, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जीरो हो जाती है, ठीक है। तो ये तो है ही है। Low level of low level of adult literacy, ये भी आपका पॉइंट सही है। तो इसका मतलब हमारे देश में कौन सी चीज़ नहीं है? High rate of capital accumulation, हमें पैसा जो है पूंजीवाद नहीं करना आता, कैपिटल एक्यूमुलेशन नहीं है हमारे देश के अंदर। क्लियर हो गया। हम सबसिस्टेंस टाइप ऑफ एग्रीकल्चर, जैसे हमारे देश में मेनली एग्रीकल्चर ही आपको पता है, ठीक है, सबसिस्टेंस टाइप करते हैं, यानी कि हमारा जितना हमने खा बनाया उतना खा लिया, मैक्सिमम ये होता है, ठीक है, इंडियन इकोनॉमी के अंदर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन। मतलब ये आपका कैपिटल एक्यूमुलेट नहीं करती, ये पैसा जमा करके नहीं रखती हमारी इंडियन इकोनॉमी। समझ आया जी? चलिए अगला बताइए, इनमें से ग्रीन हाउस गैस कौन सी नहीं है? ग्रीन हाउस गैस कौन सी नहीं है? ग्रीन हाउस गैस का मतलब क्या होगा? जो ग्रीन हाउस इफेक्ट शो करती है। ग्रीन हाउस इफेक्ट का मतलब क्या होगा? आपका हीटिंग इफेक्ट के साथ संबंधित है। अब ये कौन कौन से हीटिंग इफेक्ट के साथ संबंधित होते हैं? जैसे मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, नाइ, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, सल्फर हेक्साफ्लोराइड हो गया, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन हो गया, परफ्लोरोकार्बन हो गया, ठीक है। तो ये तो छः ग्रीन हाउस गैसेज हैं आपकी, ये आपकी ग्रीन हाउस गैसेज हैं। इसके अलावा ग्रीन हाउस इफेक्ट कौन शो करता है आपका? वाटर वेपर करते हैं, वाटर वेपर, ठीक है, ओजोन करता है, इंफ्रारेड रेज करते हैं, ये सारे जो हैं आपकी ग्रीन हाउस गैसेस की तरह काम करते हैं। तो इसमें ऑप्शन क्या बनेगा? Carbon monoxide is not the right answer. मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड जो है आपका ग्रीन हाउस गैस नहीं है। वाटर वेपर तो है, मीथेन भी है और ओजोन भी है, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है। कार्बन मोनोऑक्साइड एक ऐसी गैस है जो ब्लड के साथ कंबाइन हो सकती है। 200 टाइम कैपेसिटी है इसकी टू हंड्रेड टाइम कैपेसिटी है ब्लड के साथ कंबाइन करने की, ध्यान रखना। मीथेन की बात करते हैं तो मीथेन को हम मार्श गैस, दलदल वाली गैस भी इसको कहा जाता है। मार्श गैस, दलदल वाली गैस कहा जाता है, मार्श गैस भी कहते हैं, दलदल वाली गैस भी कहते हैं, डैम्प गैस भी कहा जाता है। और नाइट्रस ऑक्साइड के अंदर हम बात करें, नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ की बात करते हैं तो इसको लाफिंग गैस के नाम से जानते हैं, ठीक है, लाफिंग गैस याद रखना है आपको। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। तो ये है आपकी ग्रीन हाउस गैसेस, ये है आपकी ग्रीन हाउस गैसेस। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? हम्म, चलिए, कौन सी ग्लैंड जो होती है वो एसोसिएटेड है आपकी लिम्फोसाइट और आपके एंटीबॉडी प्रोडक्शन में, जो आपकी इन्फेक्शन के अगेंस्ट लड़ती है, इन्फेक्शन के अगेंस्ट लड़ती है, ये बताइए कौन सी ग्लैंड होती है, ये डिस्कस करते हैं। हाइपोथैलेमस की बात करें तो इनको मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, मास्टर ग्लैंड सॉरी हाइपोथैलेमस को कहते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड को कहा जाता है मास्टर ग्लैंड, मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, क्योंकि जितने भी हार्मोन निकलते हैं वो यहाँ से निकलते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलते हैं। हाइपोथैलेमस जो होता है आपका हंगर कंट्रोल सेंटर होता है और थ्रस्ट कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है। एड्रीनल ग्लैंड किडनी के ऊपर होती है और यहाँ से आपका थ्री है, जो है आपका इमरजेंसी हार्मोन निकलता है, जिसे हम क्या कहते हैं, एड्रीनालिन, एड्रीनालिन कहा जाता है, जिसे आप क्या कहते हैं, थ्री एफ हार्मोन भी कहते हैं। फाइट, फ्लाइट और फियर हार्मोन भी इसको कहा जाता है। थाइमस की बात करते हैं, थाइमस जो है आपका, थाइमस की बात करते हैं तो ये चेस्ट के अंदर प्रेजेंट होती है, चेस्ट के ऊपर प्रेजेंट होती है और चेस्ट के ऊपर तो प्रेजेंट है ही है, और ये बच्चों में होती है। जब प्यूबर्टी आती है बच्चे को तो ये खत्म हो जाती है ऑटोमेटिकली। थायराइड ग्लैंड की बात करते हैं तो ये आपकी जो है नेक में देखने को मिलती है, थायराइड ग्लैंड, क्लियर, नेक में। सो ये याद रखना है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, आ, कौन सी ग्लैंड संबंधित है लिम्फोसाइट और एंटीबॉडीज के साथ, डेट इज आपकी थाइमस ग्लैंड। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer, thymus is the correct answer, thymus. ये होती है चेस्ट में यहाँ पे बच्चे के। अगला बताइए, नेचुरल पॉलीमर किसे कहते हैं, इनमें से नेचुरल पॉलीमर कौन सा होता है, जल्दी से जल्दी बताइए। नेचुरल पॉलीमर जो नेचर में प्रेजेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं, नेचुरल पॉलीमर। ये नाइलॉन जो होता है, जैसे <clears throat> नाइलॉन वगैरह, रोप्स रोप्स वगैरह, रस्से वगैरह, चप्पलें वगैरह बनाने में, ठीक है, फाइबर में आपका काम आता है। टेफ्लॉन जो काम आता है आपका, जैसे नॉन स्टिकी बर्तन होते हैं उसमें टेफ्लॉन होता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है आपकी पाइप्स होती हैं जो इंसुलेशन प्रोवाइड करती हैं। सो ये तो आपके सारे क्या हैं, आपके आर्टिफिशियल पॉलीमर होते हैं। लेकिन सेलुलोज जो होता है प्लांट सेल की बाहर वाली लेयर होती है जो नेचुरल होती है, तो इसीलिए नेचुरल पॉलीमर ये वाला होता है। और इसके अलावा जैसे हमारी बॉडी के अंदर न्यूक्लिक एसिड होते हैं वो आपके नेचुरल पॉलीमर हैं, ठीक है। Protein is also the natural polymer, starch is also the natural polymer, तो these are example of natural polymer. समझ आया? आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा right answer. Cellulose is the correct answer. Cellulose, cellulose plant cell की बाहर वाली लेयर, और सेलुलोज को हम डाइजेस्ट नहीं कर पाते, क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर एंजाइम नहीं होता। कौन सा? सेलुलेज एंजाइम नहीं होता हमारी बॉडी के अंदर। क्लियर? चलिए अगला आंसर बताइए। क्वेश्चन देखिए, आंसर बताइए। कौन सा कथन इनमें से सही है? कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट आ रहा है? The terms of the office of the governor is five year, बिल्कुल सही है, गवर्नर को पांच साल के लिए अपॉइंट किया जाता है। ये तब तक ऑफिस में रहता है जब तक इसका सक्सेसर ना आ जाए, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। तो दोनों पॉइंट आपके क्या हैं? सही हैं। बोथ आर करेक्ट वन जी, both are correct one. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। एक चीज आपको बताता हूं, आर्टिकल 155 बताता है कि there shall be a governor of state, मतलब एक स्टेट का गवर्नर होना चाहिए। 156 नंबर आर्टिकल बताता है कि हाँ, अगर वो रहता है अपने ऑफिस में तो जब तक राष्ट्रपति चाहे, ड्यूरिंग, uh, uh, मतलब due to the pleasure of the president, मतलब जब तक राष्ट्रपति चाहें, जब तक उसको रखना चाहें, तब तक जो है आपका गवर्नर रहता है। और मैंने आपको बताया था एक गवर्नर जो होता है वो दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स का हो सकता है। सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1956 के अकॉर्डिंग ये लिखा गया था कि एक गवर्नर दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स का हो सकता है, कॉमन गवर्नर हो सकता है। समझ आया जी?
एक सेकंड रुकिए। हम्म, अच्छा एक चीज़ आपको और बताता हूँ, ये आपका पॉइंट ठीक है, ये गलत है, ये पॉइंट आपका गलत है, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनाएंगे हम, only two, only two is the correct answer. लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि गवर्नर जो होता है, ही और she can, जो गवर्नर होगा वो पाँच साल के लिए अपॉइंट हो सकता है, लेकिन पाँच साल से ज़्यादा भी हो सकता है, पाँच साल से कम भी हो सकता है। ये सब डिपेंड किसके ऊपर करता है, राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है। बिल्कुल सही। अरे भाई समझ गए, अरे क्यों टेंशन ले रहे हो। Six, six year tenure, six year नहीं होता, सिक्स ईयर कहाँ से हो जाएगा। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चलिए अगला बताइए। अरे ठीक है भाई, ठीक है, ठीक है, ठंड रख लो, ठंड ठंड रखी दी हुंदी है। अरे थम जाओ भाई, थम जाओ। Okay, who was called as the father of modern currency during the Mughal period? Father of modern currency किसे कहा जाता है मुगल टाइम के टाइम पे? हाँ, मुगल टाइम पे जो है किसने जो है फादर ऑफ, हाँ मुगल टाइम पे फादर ऑफ मॉडर्न करेंसी किसे कहा गया था? Father of modern currency actually रुपया इशू करवाया था। रुपया किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी, हम मुगल पीरियड के टाइम की बात कर रहे हैं। मुगल पीरियड जो है मेनली अगर हम बात करें तो 1526 में स्टार्ट हो गया था, क्योंकि जब पहली बैटल ऑफ पानीपत लड़ाई लड़ी गई थी, और चला कब तक तक था आपका 1857 तक चला था, ठीक है। लेकिन ठीक है, मेनली हम औरंगजेब का तक का टाइम लेते लेके चलते हैं 1708 तक का। लेकिन बात यह है उसी टाइम में आपके शेरशाह सूरी, सिर्फ एक आपका राजा था हुमायूं, जो आपका राजा बना, फिर हटाएगा और फिर राजा बना। तो that means, हाँ, तो that means जो है आपका 15 साल के लिए राजा नहीं था, 15 साल के लिए राजा नहीं था कौन? हुमायूं। और उस टाइम पे शेरशाह था। शेरशाह सूरी ने हराया था किसको?
शाह शेरशाह सूरी ने हराया था, हुमायूं को हराया था। Battle of Chausa, battle of Chausa और बैटल ऑफ कन्नौज में हराया था। बैटल ऑफ चौसा जो है पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ाई हुई थी। बैटल ऑफ कन्नौज जिसे बिलग्राम की लड़ाई कहा जाता है 1540 में हुई थी। दोनों लड़ाइयों में हुमायूं हारा था और शेरशाह सूरी जीता था। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और इन्होंने रुपया इशू करवाया था। समझ आया जी। शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी का संबंध जो है ओल्ड फोर्ट आपको पता होना चाहिए, ओल्ड फोर्ट पुराना किला दिल्ली के अंदर इन्होंने बनवाया। और शेरशाह सूरी जो है जीटी रोड के साथ संबंधित हैं, जीटी रोड बहुत सारे बनवाए इन्होंने। शेरशाह सूरी का ओरिजिनल नेम क्या है? फरीद है। और इन्होंने इनको टाइटल मिला था शेर खान का, that is by the Babar Khan Lohani. Babar Khan Lohani ने इनको टाइटल दिया था, ठीक है, जो आपका गवर्नर था, गवर्नर था बिहार का, ठीक है। बाबर की बात करते हैं तो 1526 ईस्वी में लड़ाई लड़ी गई थी। किसके साथ लड़ी थी? इब्राहिम लोदी के साथ। पहली बैटल ऑफ पानीपत जो बाबर जीता था। अकबर जो आपका, अकबर के टाइम पे यूरोपियंस आए थे, यूरोपियन में कौन आया था? ब्रिटिशर आए थे 1600 में। अकबर का जो मकबरा है वो कहाँ पे है? सिकंदरा नियर आगरा के अंदर है। और अकबर के ऊपर आईने अकबरी लिखी गई थी। किसने लिखी थी? That is Abul फजल ने लिखी थी, अबुल फजल ने लिखी थी। समझ आया? और बाबर की बात करते हैं तो तुजुके बाबुरी इनकी ऑटोबायोग्राफी है, जो बाबरनामा जिसे हम कहते हैं, और पर्शियन लैंग्वेज में चेंज किया था। पर्शियन लैंग्वेज में किसने चेंज किया था? अब्दुल रहीम खाने खाना ने चेंज किया था। और बाबर की बात करते हैं, बाबर को दफनाया पहले कहाँ पे गया था? आगरा के अंदर आरामबाग में, और फिर उसके बाद दफनाया कहाँ पे गया था? काबुल के अंदर दफना दिया गया था। शेरशाह हो गया। शाहजहां की बात करते हैं तो इनके टाइम को बोलते हैं हम golden age of Mughal architecture. Peacock throne जो है इनके टाइम पे था, पीकॉक थ्रोन मयूर सिंहासन, और उसको उठा के कौन ले गया था? सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह उठा के ले गया था। शाहजहां के टाइम पे बर्नियर, बर्नियर और टवर्नियर नाम के दो फ्रेंच पर्सन आए थे शाहजहां के टाइम पे, और golden age of Mughal architecture भी बोला जाता है शाहजहां के टाइम को। समझ आया जी? आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। शेर शाह, शेर शाह सूरी, ये सिक्के इशू करवाए थे इन्होंने। अगला बताओ। हम्म Name of the economist who estimated the value of agriculture output before the independence in India. Agriculture output की बात करी थी, कौन सा इकोनॉमिस्ट है आपके आजाद होने से पहले, भारत के आजाद होने से पहले?
दादा भाई नौरोजी एंड फिंडले श्रीयास ने जो है ये काम किया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। इन दोनों ने जो है ये चीज़ बताई थी आपकी, दादा भाई नौरोजी और फिंडले श्रीयास ने जो बताया था आपके इकोनॉमिस्ट, जिन्होंने एग्रीकल्चर के आउटपुट के बारे में बात करी थी। और मैंने आपको बताया था दादा भाई नौरोजी के बारे में हम पूरा डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड है गादगिल। गादगिल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, इन्होंने गादगिल फार्मूला दिया था कि सेंट्रल जो है असिस्ट करेगी स्टेट्स को, पैसे को एलोकेट करेगी। और इन्होंने गादगिल फार्मूला के अकॉर्डिंग ही आपका फोर्थ फाइव ईयर प्लान बना था। 1969 से 74 में आपका प्लान बना था फाइव ईयर प्लान। समझ आया? पीसी महालनोबिस की बात करते हैं तो ये आपके जिन्होंने इंडियन स्टैटिकल स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया था कोलकाता के अंदर। क्लियर? वी के आर वी राव की बात करते हैं तो पहली बार साइंटिफिक बेसिस के ऊपर इन्होंने, पहली बार साइंटिफिक बेसिस के ऊपर जो है इन्होंने वी के आर वी राव ने पहली बार साइंटिफिक बेसिस के ऊपर आपकी बताई थी, नेशनल इनकम के बारे में बात करी थी। बाकी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। चलिए जी अगला बताइए। बुद्धिस्ट टेक्स्ट है मिलिंद पनो, ये किसके ऊपर है? कौन सा यवन रूलर था? मिलिंद पनो। मिलिंद को हम बोलते थे मेनांदर, मिलिंद को मेनांदर भी बोला जाता था। और मिलिंद पनो लिखी है नागसेन ने लिखी है, जिसमें मेनांदर और मिलिंद क्वेश्चन पूछ रहा है और नागसेन आंसर दे रहे हैं। और नागसेन जो है ये आपके बुद्धिस्ट स्कॉलर हैं। और आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन, इनके नाम पे है, मिनांदर के नाम पे आपकी मिनांदर जो है मिनांदर किंग है मिलिंद पनो के अंदर। और मिलिंद भी बोलते हैं, मिनांदर भी बोलते हैं, नागासेन के आंसर लिखे गए हैं इसमें। और नागासेन वॉज अ पर्सन जिन्होंने ये सब कुछ किया है। ठीक है जी, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, the rate at which RBI lends to bank is, जहां पे ऐसा रेट बताइए जहां पे आपका आरबीआई बैंकों को लेंड करती है, पैसा देती है, उस रेट को हम क्या कहते हैं। देखिए इस तरीके का जब क्वेश्चन आता है, मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था, जब ऐसा क्वेश्चन आता है तो उसमें आपको आंसर लिखना है आपका बैंक रेट, उसमें आपको लिखना है आपको आंसर बैंक रेट लिखना है। ध्यान से समझना, जब आपका क्वेश्चन इस तरीके से आ जाएगा कि सिर्फ इतना वर्ड लिखा हो आरबीआई लेंड्स टू बैंक्स, तो आपका आंसर बनेगा बैंक रेट। लेकिन वहां पे अगर वो स्पेसिफिकली डिफाइन कर दे, शॉर्ट टर्म डिफाइन कर दे तो रेपो रेट आ जाएगा, लॉन्ग टर्म डिफाइन कर दे तो आपका बैंक रेट आ जाएगा। समझ आया ना? तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म है ना ही यहाँ पे लॉन्ग टर्म है, तो इसका आंसर हम टिक क्या करेंगे, बैंक रेट टिक करेंगे। लेकिन बात यहाँ पे है कि बैंक रेट यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं है, तो इस केस में हमें टिक करना पड़ेगा क्या, रेपो रेट टिक करना पड़ेगा। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया आप लोगों को? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। यहाँ पे बेस रेट है ना कि आपका जो है बैंक रेट है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? देखिए रेपो रेट में क्या होता है, आरबीआई किसको पैसा देती है, बैंकों को।
रिवर्स रेपो रेट में क्या होगा? बैंक्स पैसा देंगे आरबीआई को। क्लियर? सो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Repo rate is the correct answer, repo rate. Clear? चलिए जी आगे बढ़ते हैं, ये आपका वही पॉइंट है, ठीक है। अच्छा एक चीज और आपको बताता हूं, एल ए एफ वर्ड आता है। What is the meaning of LAF? This is called liquidity adjustment facility. Liquidity adjustment facility इसको कहा जाता है। समझ आया? अब लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है? तरलता। लिक्विडिटी वर्ड का मतलब क्या होता है? तरलता। क्लियर? जो कोई भी चीज जो कैश में तब्दील हो जाए तो उसको हम लिक्विड एसेट कहते हैं। और सबसे ज्यादा लिक्विड एसेट कौन सा होता है आपका? कैश। हजार रुपए का या दो हजार रुपए का, हजार तो चलो है नहीं, पांच सौ रुपए का नोट दे दो फटाफट आपको कोई खुला दे देगा, ठीक है। और इसके अलावा लिक्विड एसेट कौन सा है? गोल्ड हो गया, बॉन्ड हो गए, शेयर्स हो गए, they are liquid asset. Clear? Liquid adjustment facility का मतलब ये होता है कि पैस को, पैसे को एडजस्टमेंट करी जा रही है, तो repo rate, reverse repo rate collectively known as LAF कहा जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये स्टेटमेंट आपको पेपर में पूछी जाती है जी। ये चल नहीं रहा यार, दिमाग खराब हो रहा है मेरा, सर दर्द करने लग गया मेरा। इसको चलाओ थोड़ा सा, कूलिंग पे लगाओ। चलिए जी अगला आंसर बताइए। ये क्वेश्चंस हैं, ये पुस्तकें हैं, हमारे रिलीजियस टेक्स्ट हैं, तो इनके कौन से कौन से धर्म के साथ संबंधित हैं, कौन कौन से धर्म के साथ संबंधित हैं ये बताना है जी। बताओ बताओ बताओ, इनमें से कौन सी चीजें किसके साथ संबंधित हैं ये आपको बताना है। बताओ जी बताओ। हम्म, इसमें अगर हो सके आपको पता भी ना हो, बट फिर भी हम कैसे निकालते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। त्रिपिटक आपको पता है क्या है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अन-, अभिधाम पिटक। विनय पिटक लिखी थी, अ, विनय पिटक लिखी थी उपाली ने, सुत्त पिटक लिखी थी आनंद ने, और अभिधाम पिटक लिखी थी किसने? दैट इज मोगाली पुत्तिस ने लिखी थी, ठीक है। तो ये किसके साथ संबंधित है? त्रिपिटक संबंधित है आपकी किसके साथ? ये संबंधित है आपकी बुद्धिस्ट के साथ। समझ आया? तो, अ, डी का आंसर बनेगा थ्री, सिर्फ एक ही में ही है थ्री। तो इसका मतलब क्या बनेगा जी आपका? थेम्बावानी किसके साथ बनेगा? क्रिश्चियन के साथ। सीरा, इट्स कॉल्ड सीरा पूर, अ, पूर, अ, पुरमन्नन, तो यह संबंधित है आपका किसके साथ? डैट इज आपका मुस्लिम्स के साथ। भगवत गीता किसके साथ संबंधित है? हिंदूज के साथ। तो टू फोर वन थ्री क्या बनेगा आपका? राइट आंसर बन जाएगा। टू फोर वन थ्री आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा।
अगला बताइए, anti defection law, who was the prime minister of India when the anti defection law was passed और बिल वाज पास्ड? जब आपका एंटी डिफेक्शन बिल पास हुआ था, हम्म, एंटी डिफेक्शन लॉ जो है आपका fifty second amendment act, fifty second amendment act 1985 में पास हुआ था। टेंथ स्केड्यूल है आपका। अगर कोई पर्सन पार्टी चेंज कर दे, ठीक है, तो उसके ऊपर डिफेक्शन बिल लगता है, एंटी डिफेक्शन बिल लगता है आपका, ठीक है। एंटी डिफेक्शन में होता है कि अगर आपने किसी ने पार्टी चेंज कर ली, एक जगह से दूसरी जगह तक कोई भी पर्सन चला जाता है तो उसके ऊपर डिफेक्शन लगता है और उसको पार्टी से, पार्टी से क्या पूरे आपकी लोक मतलब पार्लियामेंट से निकाल दिया जाता है। और इसमें निकालता कौन है? स्पीकर ऑफ लोकसभा और vice president of, sorry chairperson of Rajya Sabha निकालते हैं, एंटी डिफेक्शन लॉ, क्लियर। और प्राइम मिनिस्टर कौन थे उस टाइम पे? राजीव गांधी। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer, C option is the correct answer. Indira Gandhi ji के टाइम पे जो है आपकी नेशनल इमरजेंसी लगी थी इंटरनल डिस्टर्बेंस के कारण, दैट इज द 1975 की, very important. Fakhruddin Ali Ahmed was the president at that time. बस याद करो, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थे कौन हमारे? That is Rajiv Gandhi ji, youngest prime minister. अगला आंसर बताओ, Which of the following was not the part of the triang-, uh, triangular conflict? Triangular conflict के जो हैं आपके इनमें से कौन से पर्सन नहीं थे? जी, ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट हुआ था जिसके अंदर, जिसमें प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट वंश थे। प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट वंश थे, ये लोग थे आपके तीनों के तीनों। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ये तीनों लोग थे लेकिन डी ऑप्शन नहीं था, तो इसीलिए आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट में डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चोल वंश नहीं था, चोल वंश नहीं था। चोल वंश एक ऐसा वंश था जिसके पास नेवी बहुत अच्छी थी, नेवी बहुत अच्छी थी, ठीक है। ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट के अंदर क्लियर हो गया आप लोगों को। चोल वंश नहीं था, लेकिन चोल वंश के साथ मैं आपको बताता हूं, यहाँ पे लिखा हुआ है गंगाई कोंडा चोलापुरम। ये गंगाई कोंडा जो टाइटल लिया था ये राजेंद्र वन ने टाइटल लिया था, गंगाई कोंडा का राजेंद्र वन ने टाइटल लिया था। तो this is very important point.
नेक्स्ट बताइए, ये बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, ये तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है आपका। Thumba equatorial rocket launching station जो है ये कहाँ पे है? Thumba equatorial rocket launching station जो है कहाँ पे है? Thumba equatorial rocket launch centre ये है आपका, that is in the Kerala. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा right answer, B option. Vikram Sarabhai space centre, Thumba equatorial rocket launch centre Kerala में। आंध्र प्रदेश में आपका है सतीश धवन स्पेस सेंटर है, ठीक है। उड़ीसा में गाहिरमाथा बीच है जहां पे आपके ऑलिव रिडले टर्टल जो है वहां पे क्या करते हैं, मास नेस्टिंग करते हैं, जिसे आप कहते हैं अरिबदा, ठीक है। उड़ीसा में भितरकनिका नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है, olive ridley turtle Gahirmatha beach देखने को मिलते हैं। सिमलीपाल नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। कर्नाटक में बांदीपुर नेशनल पार्क और बानेरघाटा, कुद्रेमुख, ये सब देखने को आपको मिलते हैं। सो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। 1963 the Thumba equatorial rocket launch centre आपका देखने को मिलता है यहाँ पे। चलिए अगला आंसर बताओ। हम्म, which south dynasty had the best village administration? Village administration में कौन सा आपका जो, जो थे ये थे साउथ में, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी असेंबली थी, जैसे उर हो गया, उर, ठीक है, और that is called, that is called Naga, Nagaram, उर हो गया, नागाराम हो गया, महासभा हो गया, सभा हो गया, ये सारी देखने को आपको मिलती थी। और ये देखने को मिलती थी कहाँ पे? चोल वंश के टाइम पे ये आपकी सबसे ज़्यादा विलेज एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे देखने को अच्छी मिलती थी। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चोल वंश के टाइम पे राजेंद्र चोल वंश, राजेंद्र चोल को, राजेंद्र वन चोल वंश का राजा है, जिसको हम क्या कहते हैं, गंगाई कोंडा भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने गंगा रिवर तक अपना रूल स्टैब्लिश कर दिया था वहां पे। और सिलोन, श्रीलंका को पूरी तरह से कैप्चर भी उन्होंने कर लिया था, और नेवी इनके पास बहुत अच्छी थी। चेयर वर्ड से आपको याद करवा दूं, रेड, रेड चेयर के नाम से पूछा जाता है, सेंगुटवन नाम के पर्सन को रेड चेयर बोला जाता है। चालुक्य वंश के राजा को याद कीजिए, पुलाकेशिन द्वितीय, पुलाकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का राजा था, जिसने हराया था हर्षवर्धन को, और इनके बारे में लिखा गया था कि पुलाकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया। रविकृति की इंस्क्रिप्शन में लिखा गया था। रविकृति की इंस्क्रिप्शन कौन सी थी? रविकृति की इंस्क्रिप्शन कौन सी थी? रविकृति की जो इंस्क्रिप्शन थी वो थी आपकी that is Aihole inscription, Aihole inscription देखने को मिली थी, ठीक है। और एक चीज आपको और बता दूं, चालुक्य वंश की कैपिटल थी वातापी और वादामी, और एक पर्सन था वातापी कोंडा, वातापी कोंडा, ये टाइटल किसने लिया था? वातापी कोंडा का टाइटल लिया था, ये लिया था नरसिम्हा वर्मन ने। नरसिम्हा वर्मन वन ने ये पुलाकेशिन द्वितीय को हराया था और टाइटल लिया था वातापी कोंडा का। समझ आया?
जी आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चोल वंश के पास था ये सब कुछ। चलिए अगला आंसर बताइए। इनमें से ऐसा कौन सा राइट है जो ह्यूमन राइट तो है ही है और फंडामेंटल राइट भी आपका देखने को मिलता है। ह्यूमन राइट्स डे आपको बताया था 10 दिसंबर को होता है और आपकी ह्यूमन राइट्स के लिए United Nation human right council होती है जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनीवा के अंदर हेडक्वार्टर है। लेकिन यहाँ पे बात कर रहा है human rights as well as fundamental right, ठीक है। ह्यूमन राइट और फंडामेंटल राइट दोनों होने चाहिए, तो वो है आपका that is right to education. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। राइट टू एजुकेशन 21 ए के अंदर लिखा गया है और आपकी 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002 के अकॉर्डिंग लिखा गया है, जिसमें 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ने का हक है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer, that is right to education जो है आपका एजुकेशन राइट भी है जी, ठीक है। क्लियर हो गया आप लोगों को जी। चले आगे बढ़े तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, D option, right to education act. Clear. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। इनमें से तीन पिलर बताइए प्रोडक्शन के कौन सी हैं। The three pillars of production. Three pillars of production का मतलब क्या हो गया कि पहली बात तो चार फैक्टर होते हैं आपके, चार फैक्टर होते हैं प्रोडक्शन के। वो कौन कौन से? लैंड होता है, लेबर होता है, कैपिटल होता है और एंटरप्रेन्योरशिप देखने को आपको मिलती है। ये चार फैक्टर होते हैं प्रोडक्शन के। तो यहाँ पे कौन कौन से फैक्टर हो गए? लैंड, लेबर और capital is the right answer. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। लैंड, लेबर और कैपिटल, लैंड, लेबर और कैपिटल। क्लियर। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer, land, labour, capital और एंटरप्रेन्योरशिप। क्लियर। चलिए जी अगला बताओ, अगला आंसर बताइए ध्यान से। The following institution is meant for making suggestions to the union and states in regard to transfer and allocation of the financial resources. Centre और स्टेट में फाइनेंशियल रिसोर्सेज को डिवाइड करना किसका काम होता है? तो वो काम होता है फाइनेंस कमीशन का। सेंटर और स्टेट में पैसा डिवाइड करना फाइनेंस कमीशन का, ग्रांट्स प्रोवाइड करना, इंडिया के अंदर साउंड फाइनेंस ठीक करके रखना, ये फाइनेंस कमीशन का काम होता है। फाइनेंस कमीशन का आर्टिकल नंबर होता है 280 और फाइनेंस कमिश्नर अभी हमारे कौन है? फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन चल रहा है जिसके जिसके चेयरपर्सन कौन है? एन के सिंह। पाँच साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं ये finance commissioner. K C Neogy was the आपके फर्स्ट फाइनेंस कमिश्नर थे, याद रखिए। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, फाइनेंस कमीशन वित्त आयोग।
नीति आयोग की बात करते हैं, national institution for transforming India. NITI Aayog की अगर हम बात करें तो नीति आयोग जो है इसका पहला नाम था आपका प्लानिंग कमीशन, इसका पहला नाम था। नीति आयोग जो है आपका, नीति आयोग ये कब बना था? 1 जनवरी 2015 को बना था, 1 जनवरी 2015 को। समझ आया? प्लानिंग कमीशन 15 मार्च 1950 को बना था और बाद में इसका नाम चेंज किया गया 1 जनवरी को नीति आयोग। नीति आयोग के चेयरपर्सन हमेशा प्राइम मिनिस्टर रहेंगे और इस टाइम पे राजीव कुमार जो हैं आपके वाइस प्रेसिडेंट हैं। सीईओ कौन है? अमिताभ कांत हैं। क्लियर, याद रखिए। एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल बना था 6 अगस्त 1952 को, जो क्या करता था? प्लानिंग कमीशन प्लान बनाता था और उसका डिसीजन फाइनल कौन करता था? एनडीसी करता था। लेकिन अब तो हमारे देश में पूरा का पूरा नीति आयोग ही think tank of the country ही देखने को मिलता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? B option, finance commission is the correct answer, वित्त आयोग। Clear? Finance commission of India, वित्त आयोग। अगला देखिए, Whose title of the Gurjars Pratihar rulers? Gurjar Pratihar ruler was Adi Varaha. Adi Varaha जो है गुर्जर प्रतिहार शासकों में से किसकी उपाधि थी? It's called Adi Varaha. Gurjar Pratihar ruler था जिसकी उपाधि थी। ये नाम है, जस्ट नाम याद करना है आपको, इसका सिर्फ नाम याद करेंगे, ज्यादा याद नहीं करेंगे, ठीक है जी। बताइए बताइए बताइए। यस, ये विष्णु का, विष्णु का डिवोटी था, मतलब विष्णु भगवान को मानता था, बिल्कुल मानता था। और इसकी कैपिटल कन्नौज थी, कन्नौज कैपिटल थी इसकी। और इसमें से वो राजा कौन है? That is Mihir Bhoj. Mihir Bhoj को हम क्या कहते थे? आदिवराह कहा जाता था। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? जी, Adivaraha is the C option बनेगा राइट आंसर। मिहिर भोज को कहा जाता है, मिहिर भोज, गुर्जर प्रतिहार। अगला बताओ, इनमें से केमिकल चेंज कौन सा है? <clears throat> हाँ, इवेपोरेशन की बात करूं तो ये आपका फिजिकल चेंज है, बर्निंग ऑफ कैंडल की बात करूं, ये केमिकल चेंज है। इलेक्ट्रिसिटी बल्ब की बात करूं, ग्लो कर रहा है, फिजिकल चेंज है। Liquefaction of air is also the physical change. Clear, जिसमें आपका गैस लिक्विड में तब्दील हो जाता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Burning of candle is the chemical change, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। सो, यहाँ पे देख लो जी, केमिकल और फिजिकल चेंज में, केमिकल चेंज में केमिकल रिएक्शन होगी, जैसे कंबशन, आग लगना, रॉटिंग, ठीक है, मतलब आ, कुछ लग गया, कीड़ा वगैरह जिसे हम कहते हैं, रस्टिंग, जंग लगना, digestion is also the chemical change. Clear. Physical change में क्या होगा? मेल्टिंग, पिघलना, श्रेडिंग, चॉपिंग, बॉइलिंग, ये आपका फिजिकल चेंजेस देखने को आपको मिलते हैं। क्लियर। चलिए अगला बताओ, किस एक्ट के अकॉर्डिंग, किस एक्ट के अकॉर्डिंग बोला गया था कि जो गवर्नर जनरल हैं वो ही हमारे वाइसरॉय हैं? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को एक एडिशनल टाइटल मिल गया था वाइसरॉय का, वो कौन सा आपका एक्ट देखने को मिला था? ये था आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 को कहते हैं। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 को हम क्या कहते थे? इस एक्ट को हम कहते थे गुड गवर्नेंस का एक्ट, गुड गवर्नेंस एक्ट भी कहा जाता था, सुशासन का एक्ट भी कहते थे, गुड गवर्नेंस एक्ट भी कहते थे। और एक्चुअली इसको क्यों कहा जाता था, क्यों कहा जाता था गुड गवर्नेंस एक्ट? क्योंकि क्वीन आई थी, क्वीन ने यहां पे पहले तो टाइटल दिया गवर्नर जनरल को वाइसरॉय का। गवर्नर जनरल जो होता था ये इंग्लिश सब्जेक्ट को संभालता था, और वाइसरॉय जो होता था आपका, ये आपके जो नेटिव स्टेट होती थी ब्रिटेन, जो आपके इंडियन इंडियन स्टेट्स को संभालता था, उसमें वाइसरॉय बोला जाता था। अब बात यहाँ पे ये है कि क्वीन आई, यहाँ पे तीन बातें उसने बोली। तीन बातें कौन सी बोली कि धर्म में हम कोई भी इंटरफेयर नहीं करेंगे, हम इक्वालिटी प्रोवाइड करेंगे, जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स आपने स्टार्ट करा था वो खत्म करेंगे। तो इनमें तीन बातों में से सिर्फ एक ही बात पूरी उसने करी थी, दैट इज रिलीजियस इंटरफेरेंस को बंद कर दिया गया था, क्योंकि उनको पता लगा गया कि धर्म में हमने दखल अंदाजी दखल अंदाजी करी हमने, ठीक है, हमने इनको जो है वो चलाने स्टार्ट किए, मतलब वो बोले इनको कि भाई तुम स्टार्ट करो ये आपके एनफील्ड राइफल, पूरा का पूरा विद्रोह ही कर दिया इन्होंने, ठीक है, पूरा का पूरा विद्रोह ही कर दिया इन्होंने। तो उसके चलते चलते जो है गवर्नर जनरल जो है ये रिवोल्ट हो गया, तो फिर इसीलिए इन्होंने बंद कर दिया था, ये रिलीजियस इंटरफेरेंस बंद कर दी थी। 1919 का एक्ट मोंटेक्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म कहा जाता है। यहाँ पे पहली बार प्रोविन जो है प्रोविंशियल डायआर्की की बात करी गई, प्रांतों में द्वय शासन की यहाँ पे बात करी गई। 1909 के एक्ट के अंदर बात करते हैं, ये सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए बात करी गई थी, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म था। 1935 का एक्ट बोला जाता है, एक्ट ऑफ स्लेवरी बोला जाता है ये वाला, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, क्लियर। और यहाँ पे जितनी भी आपकी जितनी आपकी रेजिडरी पावर्स होती थी ना, वो आपके गवर्नर जनरल के पास होती थी। रेजिडरी पावर जो किसी भी लिस्ट में गिवन ना हो तो वो गवर्नर जनरल के पास होगी। अगला बताओ, Hmm, Right to Information Act was commenced by the Parliament on. Right to Information Act जो है ये कब कमेंस हुआ, कब पारित किया गया? जी ये पारित किया गया कब? 12 अक्टूबर 2005 को। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 12 अक्टूबर 2005 को पास किया गया, तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। 12 अक्टूबर 2005 को कमेंस किया गया और इनेक्ट कब किया गया? 15 जून को, और असेंट हाँ कब कर दिया गया? लगाएंगे 22 जून को, और प्रॉपर तरीके से कमेंस कब हुआ, लागू कब किया गया? 12 अक्टूबर 2005 को, और 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर में भी लग गया। ठीक है, पहले इससे जम्मू कश्मीर में नहीं था, लेकिन 5 अगस्त 2019 को आपका जम्मू कश्मीर में भी लग गया था, क्योंकि आर्टिकल 370 खत्म कर दिया गया था। अगला बताओ। Yes, India is a secular state because India जो है एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, पंथ निरपेक्ष राज्य है। इस वर्ड का मतलब क्या है? इस इस वर्ड का मतलब है कि कंट्री का अपने अपना कोई धर्म नहीं है, लेकिन कंट्री सब धर्मों की रिस्पेक्ट करती है। समझ आया? तो इसका मतलब क्या बनेगा? It has no official religion. तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. It has no official religion. Religion से आपको संबंधित है आर्टिकल 25 से 28, right to freedom of religion आता है। और सेकुलर वर्ड से सेकुलरिज्म वर्ड भी आपको याद करना है। सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म का आपको बोला गया था कि ये basic structure of the constitution में आता है, और एस आर बोम्मई केस हुआ था। एस आर बोम्मई केस 1995 में, जहां पे बोला गया था कि secularism is is the basic structure of the constitution. Basic structure of the constitution के बारे में सबसे पहली बार बात कब करी गई थी? That is in the 1973 Kesavananda Bharati case के अंदर बात करी गई थी। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, right answer D option. Secularism, 42nd amendment of the Indian constitution की यहाँ पे बात करी कि India is a secular nation. Clear? और एक चीज आपको बता दूं कि सोशलिस्ट, सेकुलर, इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड ऐड किए गए थे 42nd अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग, कहां पे? प्रियम्बल के अंदर, याद रखना है आपको। चलिए अगला बताइए। हम्म, ये क्वेश्चन थोड़ा सा तंग करेगा, ये क्वेश्चन तंग करने वाला है। देखिए, if in the election to the state legislative assembly the candidate who is declared Elected losses his deposit, मतलब हम क्या कहते हैं कि जो उसने राशि जमा करी थी इलेक्शन लड़ने के लिए वो जब्त कर ली गई, उसका मतलब क्या है कि उसकी राशि खो दी गई है। देखिए राशि तब खोई जाती है कि अगर आपके पास वन सिक्स वोट भी ना आए। अगर आपको मैं कहूँ कि आपके पास आपके स्टेट के अंदर साठ वोट पड़ी हैं, तो अगर आपके पास दस, दस वोटें भी नहीं आई ना, तो इसका मतलब आपकी डिपॉजिट जो है वो नहीं आएगा। अगर किसी के पास वन सिक्स वोट भी नहीं आती तो उसका डिपॉजिट खत्म किया जाता है। नाउ द क्वेश्चन ध्यान से समझना है, इसका मतलब जब वन सिक्स वोट नहीं आ रही तो इसका मतलब क्या है कि अगर साठ वोटें हैं तो साठ वोटों में ऑब्वियसली बात है बारह कैंडिडेट खड़े हैं, तो सब मतलब अप्रॉक्सीमेटली मान के चलते हैं बीस कैंडिडेट खड़े हैं, तो पांच किसके पास है, किसी के पास सात है, किसी के पास छः है, किसी के पास पांच है। तो जिस कैंडिडेट की एक बटा छः वोटें नहीं आई तो उसका मतलब क्या है कि उसकी डिपॉजिट खत्म कर दिया गया। इट मीन्स वन सिक्स वोट ना आने का मतलब ये हो गया कि उस जगह के अंदर बहुत सारे लोग जो हैं इलेक्शन लड़ रहे थे, जिसके कारण वोट नहीं आई। या तो ये रीज़न हो सकता है कि सारी सारी एक ही एक ही बंदे के पास सारी वोटें चली गई, वो भी रीज़न नहीं बन सकता। एक्चुअली बहुत बहुत ज़्यादा वो कह सकता है कि ये मतलब एक वेग है कि मतलब वेग रीजंस है, मतलब पॉइंट है ये कि हाँ नहीं बन सकता ऐसे। लेकिन हाँ ये हो सकता है कि उस राज्य, उस स्टेट के अंदर, उस पर्टिकुलर जगह के अंदर बहुत सारे लोगों ने इलेक्शन लड़ लिया हो, जिसके कारण एक बटा छः वोटें नहीं आई हो। तो इसका मतलब क्या बनेगा? इसका मतलब होगा very large number of candidate contest the election. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया? क्लियर हो गया आप लोगों को जी? आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer. A very large number of candidate contest the election, D option बनेगा करेक्ट आंसर। चलिए जी अगला आंसर बताओ। Widal test confirms, Widal test जो होता है वो किस चीज को कंफर्म करता है? ये हमें कंफर्म करता है टाइफाइड को। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। टाइफाइड जो होता है साल्मोनेला टाइफी के कारण देखने को आपको मिलता है, साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के कारण, ठीक है। लेप्रोसी माइकोबैक्टीरियम लेप्रे के कारण, ट्यूबरक्लोसिस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लाई के कारण, और इसमें बीसीजी वैक्सीन होती है, बैसिलस कालमेट ग्यूरिन वैक्सीन होती है, ठीक है। कालमेट और ग्यूरिन ने जो है वैक्सीन ढूंढी थी, ये आपको पता होना चाहिए। समझ आया आप लोगों को जी? और प्लेग किसके कारण होता है आपका? यर्सिनिया पेस्टिस के कारण, यर्सिनिया पेस्टिस के कारण। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा right answer. Yes, typhoid is the correct answer. Typhoid, typhoid is the right one, Widal test. अगला बताओ जी।
The Indian Supreme Court exercise advisory jurisdiction under which article? देखिए सुप्रीम कोर्ट जो होती है वो एडवाइस देती है, किसको? राष्ट्रपति को देती है। राष्ट्रपति के ऊपर बाइंडिंग नहीं होती, एडवाइस कभी भी बाइंडिंग नहीं होती। मैंने आपको एडवाइस दी भाई पढ़ लो, ये बाइंडिंग थोड़ा है, आपकी मर्जी है पढ़ना ना पढ़ना, तो it means it is not binding. Clear हो गया आप लोगों को? तो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन आती है आर्टिकल 143 के अंदर, तो ये आपको देखने को मिलता है 143 advisory jurisdiction under the article 143 supreme court advice देती है राष्ट्रपति को, but that is not binding on the president. Clear? राष्ट्रपति की मर्जी खुद होगी। एक आपको याद करना है इसमें से आर्टिकल 131 याद कर लीजिए। 131 में होता है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब क्या है? जो आपका मेन काम है, सुप्रीम कोर्ट का मेन काम क्या है? सेंटर और स्टेट का झगड़ा निपटाना, स्टेट और स्टेट का झगड़ा निपटाना। अगर वो सेंटर स्टेट का या स्टेट और स्टेट का झगड़ा निपटा रहा है तो मतलब पूरी कंट्री को बांध के रख रहा है, और इसका मतलब सेंटर की पावर को अलग कर रहा है, स्टेट की पावर को अलग कर रहा है कि दोनों में बीच में इंटरफेरेंस कभी ना हो। तो जब अगर वो इस तरीके से कर रहा है तो इट मीन्स हम कह सकते हैं कि वो आपके federal character of the constitution को मेंटेन करके रखता है। तो आपका ये पार्ट भी आपको पता होना चाहिए। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन जो है federal character of the, federal character of the constitution को भी मेंटेन करके रखता है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। 143 is the correct answer, 143। अगला बताओ जी, Jai Samhita is the original name of, जो जय संहिता है इसका मूल नाम क्या होता है? Jai Samhita that is Mahabharat. Answer इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, डी ऑप्शन। महाभारत को पर्शियन लैंग्वेज में चेंज किया गया था रज़मनामा में, रज़मनामा में, रज़मनामा, ठीक है। और रज़मनामा में किया गया था महाभाष्य, महाभारत रज़मनामा, और किसने चेंज किया था? बदौनी ने चेंज किया था। मेरे, मेरे मुंह से अभी निकला था महाभाष्य। महाभाष्य किसने लिखी थी? पतंजलि ने लिखी थी। और ये एक कमेंट्री थी किसके ऊपर? अष्टाध्याय के ऊपर, जो किसने लिखी थी? पाणिनि ने लिखी थी। समझ आया? रामायण की बात करते हैं तो रामायण वाल्मीकि जी ने लिखी थी, और वैसे आपको बता दूं महाभारत लिखी थी वेदव्यास जी ने, ठीक है। और वाल्मीकि जी ने लिखी थी रामायण, और कंबन कंबन जो आपके साउथ में है, साउथ तमिल रामायण इन्होंने लिखी थी। भगवत गीता एक पार्ट है किसका? दैट इज द महाभारत का। पंचतंत्र विष्णु शर्मा जी ने लिखी थी, विष्णु शर्मा जी ने। तो आंसर इसमें आपका क्या बनेगा? डी, डी ऑप्शन बनेगा। Mahabharat is the correct answer, Mahabharat is the right answer, Mahabharat. अगला आंसर बताओ।
Indian National Army was formed by, Indian National Army INA की जो फोर्सेज है ये कब बनाई गई थी? एक्चुअली इंडियन नेशनल आर्मी बनाई गई थी 1942 में, कैप्टन मोहन सिंह द्वारा बनाई गई थी। तो पहले तो आंसर बनेगा आपका ए ऑप्शन बनेगा। आप काफी आंसर कहेंगे कि सर इसमें तो आंसर आपका बी ऑप्शन होना चाहिए, सुभाष चंद्र बोस। पहली बात तो Indian National Army captain Mohan Singh ने बनाई थी और रास बिहारी बोस जो है पहले प्रेसिडेंट बने थे। कैप्टन मोहन सिंह और रास बिहारी बोस ने सारी चीजें किसको संभाल दी थी? सुभाष चंद्र बोस जी को कह दिया था कि तुम संभालो, और इन्होंने बनाया था आजाद हिंद फौज की बात करी थी यहाँ पे 1943 में सिंगापुर में। सिंगापुर में इन्होंने कारोबार संभाला था सुभाष चंद्र बोस जी ने। सुभाष चंद्र बोस जी जो हैं ये, जो हैं आपके इनके जो है हरिपुरा और त्रिपुरा सेशन में जीते थे। त्रिपुरा सेशन में 1939 में ये जीते थे पत्ताबी सीतारमैया के अगेंस्ट। पत्ताबी सीतारमैया जो हैं ये गांधी जी के नॉमिनी थे, गांधी जी इनको सपोर्ट कर रहे थे। इट मींस गांधी जी को हराया किसने? सुभाष चंद्र बोस ने। इन इन टर्म्स इन शॉर्ट मतलब, ठीक है, मतलब कहने को गांधी जी को हराया, जिसके कारण गांधी जी और अब सुभाष चंद्र बोस के जो है बोस के डिफरेंसेस बढ़ने लगे। फिर सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ से रिजाइन कर दिया, दैट इज द आईएनसी से रिजाइन कर दिया और अपनी एक फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी स्टार्ट कर दी। फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी स्टार्ट करी। फिर उसके बाद जो है इंडियन स्ट्रगल नाम की ऑटोबायोग्राफी भी लिखी। फिर चले गए सिंगापुर में, जो है आज़ाद हिंद फौज को संभाला इन्होंने। आज़ाद हिंद फौज के अंदर जो उन्होंने जय हिंद, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, दिल्ली चलो के नारे लगाए और देश को आज़ाद कराने की बातें करी। तो पहली स्टेट अंडमान निकोबार आइलैंड आज़ाद करवाया। अंडेना अंडमान का नाम रखा गया था शहीद, निकोबार का नाम रखा गया था स्वराज, ये आपको पता होना चाहिए। चंद्रशेखर आज़ाद जो हैं एचआरए के मेंबर भी रहे हैं, हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी के 1924 में, और ये एचएसआरए के मेंबर भी हैं, दैट इज 1928 के हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के मेंबर हैं। क्लियर, याद रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, क्या बनेगा आंसर इसमें? ए ऑप्शन बनेगा right answer. Captain Mohan Singh is the correct one, Captain Mohan Singh. Clear हो गया। चलिए अगला बताइए। टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स की बात चल रही है within the solar system. Terrestrial planet का मतलब जहां पे रॉक है, जहां पे धरती है, जहां पे आप खड़े हो सकते हो, तो वो कौन से होते हैं? सन की बात करूं, सन के बाद कौन से आते हैं? मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स। ये चारों प्लैनेट्स को, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, इन चारों प्लैनेट्स को बोलता है रॉकी प्लैनेट्स। उसके बाद आता है आपका एस्टेरॉयड बेल्ट, फिर आता है जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, और इनको बोलते हैं हम गैस जाइंट्स, और इनको आउटर प्लैनेट भी बोला जाता है और इनको इनर प्लैनेट भी बोला जाता है। तो इसका मतलब ये जो प्लैनेट्स हैं ये वाले, ठीक है, ये आपके क्या हैं? टेरेस्ट्रियल प्लैनेट हैं। तो इसका आंसर क्या बनेगा? Mercury, Venus, Earth, Mars is the correct answer. D option बनेगा राइट आंसर। कुछ पॉइंट्स आपको मैं बता देता हूं इसमें जो पेपर में पूछे जाते हैं। मरकरी जो है सबसे नजदीक है सन के, इसका कोई भी मून नहीं है, no moon at all. Earth की बात करें तो फिफ्थ लार्जेस्ट प्लैनेट है आपका, ब्लू प्लैनेट भी इसको कहा जाता है, मार्स को रेड प्लेनेट कहते हैं और इसका जो दो सैटेलाइट हैं, फोबोस और डीमोस, ठीक है। जुपिटर की बात करें तो 79 इनकी सैटेलाइट है और जुपिटर जो है सबसे बड़ा ग्रह है आपका लार्जेस्ट, और इसकी सबसे बड़ी सैटेलाइट है गैनीमीड, और गैनीमीड जो है आपकी पूरी सोलर सिस्टम की सबसे बड़ी सैटेलाइट है। और वीनस की बात कर लेते हैं तो इनको हम क्या कहते हैं, अर्थ ट्विन भी कहा जाता है, अर्थ ट्विन भी कहा जाता है वीनस ग्रह को। क्लियर, अर्थ ट्विन भी कहा जाता है वीनस ग्रह को। और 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 हाँ, मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार भी कहते हैं, मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार भी इसको कहा जाता है। सैटर्न की बात करें तो सैटर्न सबसे ज़्यादा सैटेलाइट है, 82 है। सैटर्न की सबसे बड़ी सैटेलाइट है टाइटन, ये भी आपको पता होना चाहिए। समझ आया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा right answer. Mercury, Venus, Earth, Mars is the correct answer. ये है आपके पूरे के पूरे टेरेस्ट्रियल प्लेनेट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो गाइज ये है <clears throat> ये है आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। टेलीग्राम चैनल के साथ आपको ज्वाइन करना है, यहाँ पे Dr Vipan Goyal के नाम से। यहाँ पे 1,35,000 प्लस बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। बाकी आप इंस्टाग्राम के ऊपर मुझे फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से, यहाँ पे मैं एक्टिव रहता हूँ काफ़ी। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, और जिसके अंदर हमारे चैप्टर वाइज एमसीक्यू हैं, तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। और इसके अंदर कूपन कोड लगाना है स्टडी टेन, बारह बजे तक ये स्टडी टेन कूपन कोड इसमें वैलिड रहेगा आज रात बारह बजे तक, ठीक है। तो मतलब जो भी डेढ़ घंटा रह गया आप परचेज कर सकते हैं, एक डेढ़ घंटा। और इसमें चैप्टर वाइज तो है ही है, प्लस ssc और रेलवे के अलग से क्वेश्चन है, आपके डिफेंस exam के, आपके स्टेट पीसीएस यूपीएससी के क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं। और जीएस कोर्स के अंदर जो है वीआईपी 500 कूपन कोड लगाएंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। ये हमारा पूरा थियरी कोर्स है। अब आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से करेंगे, दो जगह से, या तो Study IQ ऐप से आप परचेज कर सकते हैं, या वेबसाइट से कर सकते हैं study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर क्या आएगा, होम पेज नजर आएगा। होम पेज के बाद यहाँ पे देखिएगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को आप जैसे ही दबाएंगे तो आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर, और जीएस कोर्स दिखेगा आपको चौथे नंबर के ऊपर। जो भी कोर्सेज अच्छे लगते हैं आप परचेज कर सकते हैं। अगर आपका exam तीन चार महीनों में है तो आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स को परचेज कीजिए। अगर आपका जो exam है वो नेक्स्ट ईयर है और आप बेसिक से पढ़ना चाहते हैं तो जीएस कोर्स को परचेज कीजिए। समझ आया जी? और अगर आपका किसी भी जो है टॉपिक्स के रिगार्डिंग डाउट हो, आपको कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, आपने मुझसे पूछना हो, तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज करिए Dr Vipan Goyal के नाम से। और ये दो मेरे कोर्सेज आते हैं पेड कोर्सेज। क्लियर क्लियर हो गया आप लोगों को? So thank you so much guys. और कल तो हमारी छुट्टी है, कल आराम से पढ़ना सब चीज़ों को। जो आपके पास पेड कोर्स है तो उसको पेड कोर्स से पढ़ना, जिनके पास नहीं है, जो क्लासेस पढ़ रहे हो और उसको रिवाइज करना। हम मिलेंगे मंडे। तो thank you so much and good luck guys, take care, bye bye and good night. Thank you so much.